Hello there, this is KC and I welcome you to Physics Gyaan Mukesh Nayak channel. बच्चों one shot series चालू हो चुकी है, प्लेलिस्ट देखो जाके फटाक से। दो चैप्टर्स हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, अब ये वाला चैप्टर कंप्लीट कर रहे हैं हम लोग, जिसका नाम है, आज ही पूरा का पूरा चैप्टर सीखेंगे बच्चों, जिसका नाम है फर्स्ट चैप्टर अपना रिप्रोडक्शन। कौन सा? रिप्रोडक्शन। One shot लेक्चर है बच्चों ये, पूरा अंत तक देखना। थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, 1.5 की स्पीड पे देख सकते हो तो भी आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। Reproduction in lower and higher organisms, किसमें? Lower and higher higher plants बोलूंगा मैं बच्चों, क्योंकि हम लोग प्लांट्स देखने वाले हैं ना, तो सिर्फ प्लांट्स के बारे में ही रिप्रोडक्शन देखने वाले हैं। और इसका ना बच्चों जबरदस्त चीज याद रखो, ये कौन सा लेक्चर है? वन शॉट है ना, वन स्ट्रोक में हम लोग खत्म करने वाले इसको। ओके, क्या बोल रहा हूं मैं? वन स्ट्रोक लेक्चर है ये, वन स्ट्रोक में हम इसको खत्म करेंगे। और थोड़ा सा चीजें फास्ट होगी क्योंकि अपन कंसिडर कर रहे हैं बच्चों की इसके पहले जो चीजें हुई है तो आपको समझती है, क्योंकि बहुत बार और हाँ आर एम 2.0 में अगर देखोगे आप लोग तो इसकी प्लेलिस्ट भी है बच्चों, पूरे one by one one by one lectures इसके आराम से वहां पे कवर किए गए हैं। लेकिन अपन मोस्ट कोशिश करेंगे कि पूरा चैप्टर आज के इस सेशन में हम लोग खत्म कर दें, क्योंकि बड़ा चैप्टर है बच्चों, ठीक है। क्या है? बड़ा चैप्टर है, लेकिन इंटरेस्टिंग भी है, ठीक है। तो बढ़ते हैं बच्चों, इजी चैप्टर है, टेंशन नहीं है आपको समझने के लिए। तो बढ़ते हैं सबसे पहले रिप्रोडक्शन की तरफ, है ना। So what is mean by reproduction? अब ये बार बार तो मैं डेफिनेशन बताऊंगा नहीं आपको, शायद आप, क्योंकि हम लोग बहुत बचपन से पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी सर ने बताया नहीं तो सर आपको एक बार डेफिनेशन बता देंगे। <coughs> एक्सक्यूज मी, आपको ये डेफिनेशन बता देते हैं कि भाई what is reproduction. ये कुछ नहीं होता है बच्चों, प्रोडक्शन या फिर formation of new organism of same kind, ठीक है। क्या बोल रहा हूं मैं? Formation of new organism of same kind. अब देखो रिप्रोडक्शन कितने टाइप्स का होता है मेरे बच्चे, कितने टाइप्स का होता है? दो टाइप्स का। ओके, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, क्या बोल रहा हूं मैं? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, है ना, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और दूसरा होता है मेरे बच्चों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, सेक्सुअल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, है ना, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये दो टाइप्स के रिप्रोडक्शन होते हैं बच्चे। कितने टाइप्स के होते हैं? दो टाइप्स के रिप्रोडक्शन होते हैं। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्लांट में हम लोग कितने कितने टाइप्स के देखेंगे? देखो अभी सबसे पहले एक होता है हमारा बडिंग, है ना, प्लांट्स में देख रहे हैं बच्चों बडिंग। फिर देखो एक और है ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग, है ना। फिर उसके बाद मैं बोलूंगा और क्या होता है बच्चों, ग्राफ्टिंग की तरफ से हो सकता है। फिर उसके बाद मैं बोलूंगा reproduction with the help of root, इसको ही हम क्या बोलेंगे, vegetative reproduction, vegetative, vegetative reproduction. Rep लिख देता हूं मैं, R E P N. Okay, vegetative reproduction कितने जरिए से हो सकता है बच्चों? सबसे पहले याद रखना लीफ, रूट, है ना, फिर मैं बोलूंगा स्टेम। ओके, ये बहुत अलग-अलग टाइप के रिप्रोडक्शन है। एक्चुअली बडिंग जो है ये हमारे Lower ऑर्गेनिजम्स जितने भी है उनमें होता है, ठीक है। हमारे Lower ऑर्गेनिजम्स मतलब कौन से, ईस्ट हो गया, आ, फिर मैं बोलूंगा हाइड्रा जैसे जीव हो गए, इनमें होता है बडिंग, ठीक है। लेकिन इस बडिंग को हम लोग इस वाली बड से क्या करते हैं, थोड़ा सा देख लेते हैं। बड्स मतलब प्लांट में ग्रोइंग पॉइंट्स होते हैं बच्चों, क्या होते हैं, ग्रोइंग पॉइंट्स होते हैं। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए एक चीज याद रखना बच्चों, यहां यूज होता है फ्लावर। क्या यूज होता है मेरे बच्चे, फ्लावर यूज होता है। फ्लावर क्या होता है, ये एक स्पेशल यूनिट होता है जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करवाएगा प्लांट्स में। और ये बहुत अच्छे से देख लो बच्चों, ठीक है, बहुत अच्छे से देख लो। अब फर्स्ट देखते हैं हमारे टॉपिक वाइज, नहीं तो बोलोगे सर आपने स्किप कर दिया, <laughs> स्किप नहीं करने वाले सर कुछ भी। तो सबसे पहला देख लो बच्चों, बडिंग देख लेते हैं, है ना। बडिंग क्या देखते हैं भाई, बडिंग, है ना। व्हाट इज बडिंग, किधर बडिंग, कहीं पे भी बडिंग, लेकिन <laughs> अच्छे मार्क्स की तरफ बडिंग। देखो सिंपल बच्चों, ये एक सेल है, ओके, ईस्ट का सेल है मान लेते हैं, ठीक है, हमारा ईस्ट है। ईस्ट पे क्या हो रहा है बच्चों, देखो यहां पे ये सेल है और इसके ऊपर क्या आ गई बच्चों, एक ग्रोथ आ गई है ना, ये एक आउट ग्रोथ आ गई, दिख रहा होगा शायद आपको, ऐसी एक आउट ग्रोथ आ गई। अब ये आउट ग्रोथ जो है इसका न्यूक्लियस बच्चों ऐसा शेयर हो जाता है इसमें, ठीक है। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे ये ऐसी आउट ग्रोथ है, ये अपना इसका न्यूक्लियस है, ये अपने इसका न्यूक्लियस है, और ऐसे क्या होता है बच्चों, fragment by fragment, sorry bud by bud, ये क्या होता है, बढ़ते चले जाता है। अब बड बोले तो क्या होता है बच्चों, ये वो आउटग्रोथ होती है। क्या होती है, ये वो आउटग्रोथ होती है जो एक बार मैच्योर हो गई तो अपने <coughs> थोड़ा गला खराब है मेरा, ये वो आउटग्रोथ होती है जो अगर एक बार वो मैच्योर हो गई तो अपने पेरेंट्स से डिटैच हो जाती है, ठीक है, और as an independent organism grow करने लग जाती है। ये होता है बडिंग। उसके बाद देखो बच्चों सेकंड फ्रैगमेंटेशन, क्या देखेंगे, फ्रैगमेंट, देखो फ्रैगमेंटेशन है ना, फ्रैगमेंटेशन। फ्रैगमेंटेशन में क्या होता है बच्चों, मान लो ये एक सिंगल सा ऑर्गेनिज्म है, है ना, बेचारा सिंगल ऑर्गेनिज्म है, ओके, है ना। अब मान लो एक्सटर्नल क्या हो रहा है, इस पे स्ट्रेस लग रहा है, ओके, स्ट्रेस प्रेशर लग रहा है, बेचारे के ऊपर प्रेशर है बहुत, है ना। प्रेशर लगने के बाद में क्या हो गया, इसके ऐसे छोटे छोटे टुकड़े हो गए, दिख रहा होगा शायद आपको, दिल के टुकड़े हो गए सनम, कोई यहां गिरा कोई वहां गिरा। यहाँ पे ऑर्गेनिज्म के टुकड़े हो गए सनम, कोई यहां गिरा कोई वहां गिरा। लेकिन ऑर्गेनिज्म ऐसे उदास हो जाता है कि बच्चों नहीं, ये स्टैंड होता है और वापस से क्या करता है, रीजनरेट, मतलब इसी एक फ्रैगमेंट से पूरा ऑर्गेनिज्म देखो बच्चों तैयार हो गया। दिख रहा है ना, दो ऑर्गेनिज्म तैयार हो गए भाई, देखो बोर्ड पे दिख रहा होगा शायद आपको, है ना। तो ये होता है fragmentation. When an organism breaks due to external stress or strain, what happens? Each fragment of that particular organism have ability. क्या बोल रहा हूं मैं, हर वो ऑर्गेनिज्म में जो पीसेस में कन्वर्ट हो गया था, तो वो हर एक पीस में क्या होती है, एक एबिलिटी होती है। क्या होती है, एक एबिलिटी होती है जिसकी वजह से वो ग्रो कर सकता है, और वो हर एक पीस एक नए ऑर्गेनिज्म में या हर एक फ्रैगमेंट एक नए ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो जाता है। इसी को कहते हैं फ्रैगमेंटेशन। क्या कहते हैं बच्चों, फ्रैगमेंटेशन। <clears throat> उसके बाद, उसके बाद देखो बच्चों स्पोर फॉर्मेशन। क्या देखते हैं, स्पोर फॉर्मेशन। थर्ड वाला कौन सा है हमारा, स्पोर, स्पोर फॉर्मेशन, है ना, spore formation. What is mean by spore? सबसे पहले तो प्रॉब्लम यही आती है कि सर स्पोर क्या होते हैं। बच्चों स्पोर्स वो छोटे छोटे पार्टिकल होंगे जिनके अंदर एबिलिटीज होंगी कि वो एक पूरा एंटायर ऑर्गेनिज्म जनरेट कर सके। मतलब ऐसा समझ लो हमने छींक दिया, छींक में से हमारे बहुत सारे ड्रॉपलेट्स निकले नाक से, और हर एक ड्रॉपलेट से एक नया ह्यूमन प्रोड्यूस हो गया। तो ये वो ड्रॉपलेट्स क्या थे बच्चों, स्पोर्स थे। या फिर हमको डैंड्रफ हुआ, हमने जोर से डैंड्रफ झड़ा दिया और वो एक एक डैंड्रफ से एक एक पूरा ऑर्गेनिज्म तैयार हुआ। इसको ही स्पोर कहा जाता है बच्चों। मतलब हमारे अंदर तो नहीं रहता ये, लेकिन फंगस वगैरह जैसे ऑर्गेनिजम्स में <clears throat> स्पोर एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। मान लो बच्चों ये एक फंगस है, क्या है ये, एक फंगस है, और ये उसका क्या है बच्चों, ये उसका हाइफा है, ओके। ये देखो ये हाइफा है, ये फंगस है, और ये ऐसा उसके ऊपर स्पोरेंजियम है। स्पोरेंजियम मतलब क्या होता है बच्चों, देखो ये ऐसा, ये सैक लाइक स्ट्रक्चर है जहां पे देखो ये ऐसे खुल जाता है और फिर ऐसे स्पोर्स ऐसे उड़ता ही फिरूं इन हवाओं में कहीं, और जाके बैठ जाऊं कहीं ब्रेड पे तो कहीं, है ना, फिर फैलाएंगे हम फंगस वही। तो सिंपल सी बात है भाई, एक एक स्पोर में वो एबिलिटी होती है कि अगर उसको फेवरेबल कंडीशंस मिल गई तो वो एक पूरे एंटायर ऑर्गेनिजम्स को क्या कर सकता है, जनरेट कर सकता है। तो ये होता है स्पोर्स। अब फिजन टेक्निक में देखो एक, एक और, एक और खतरनाक चीज है जिसको हम फिशन बोलते हैं।
फिजन में बच्चों दो चीजें याद रखनी है आप लोग को, एक बाइनरी फिजन, ये इंट्रो पार्ट है बच्चों इसलिए फास्ट जा रहा हूं थोड़ा, बाइनरी और एक होता है मल्टीपल। ओके, बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन। बाइनरी फिशन में क्या होता है, सिंपल देख लो बच्चों। बाइनरी फिशन में क्या होता है, मैं सिर्फ डायग्राम्स के जरिए ज्यादा समझाऊंगा बच्चों आपको और कॉन्सेप्ट मैपिंग के जरिए। एज ये वन शॉट लेक्चर है तो हम थोड़ा सा फास्ट जाएंगे, तो अपनी अपनी टेक्स्ट बुक अपने सामने जरूर रखिएगा, ठीक है। <coughs> अब देखो जब ये एक सेल है, ये एक सेल क्या हो रहा है बच्चों, देखो ये ऐसे, ये एक सेल क्या हो रहा है, ये ऐसे इक्वल दो सेल्स में क्या होता है, देखो ये न्यूक्लियस है, है ना, और ये दो सेल्स यहां पे क्या हो गए, प्रोड्यूस हो गए बच्चों। तो जब एक सेल्स दो इक्वल सेल्स में कन्वर्ट हो जाता है ना मेरे बच्चे, तो उसको कहते हैं बाइनरी फिशन। क्या बोलते हैं? Binary fission. और मल्टीपल फिशन में क्या होता है, एक ही सेल में से देखो ये उसने क्या की, सबसे पहले तो ये सेल ने एक प्रोटेक्टिव लेयर बनाई थी अपने आजू बाजू, जिसको हम बोलते हैं सिस्ट। क्या बोलते हैं बच्चा? सिस्ट बोलते हैं। और इसी सिस्ट में से जब बहुत सारे सेल्स निकलते हैं, मतलब एक सेल का डिवीजन कई सारे सेल्स में हो गया, इसको ड-, कई सारे डॉटर सेल्स में हो गया, इसको ही कहा जाता है मल्टीपल फिशन। क्या कहा जाता है बच्चों? मल्टीपल फिशन कहा जाता है। अब देखते हैं हम लोग प्लांट के बारे में। ये तो चलो बहुत छोटी वाली बात हो गई नॉर्मल, अब प्लांट्स के बारे में देखते हैं, ठीक है। रिप्रो-, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स। देखो असेक्सुअल, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन है ना, किसमें देख रहे हैं बच्चा? असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स। किसमें देख रहे हैं? प्लांट्स में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हम लोग देख रहे हैं। तो अब प्लांट्स में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने के बाद क्या है देख लो, ठीक है। तो सबसे पहले हमको दिया है बच्चों ग्राफ्टिंग, है ना, क्या दिया है? ग्राफ्टिंग दिया है। देखो सिंपल एक कॉन्सेप्ट मैप बनाएंगे, ग्राफ्टिंग क्या दिया है बच्चों? ग्राफ्टिंग। ओके, <clears throat> तो ग्राफ्टिंग में क्या करते हैं बच्चों, स्टेम या फिर सिंपल अगर और, और छोटे फ्रेज में लिखेंगे तो इसको देखो, two stems of different, of different plants, देखो two stems of different plants are combined, है ना, आर कंबाइंड। ओके, दो अलग-अलग स्टेम्स को क्या कर रहे हैं हम लोग, कंबाइन कर रहे हैं, ठीक है। तो एक होता है बच्चों, इसके ग्राफ्टिंग के प्रोसेस में दो चीजें होती हैं, एक तो होता है सायोन और दूसरा होता है स्टॉक, है ना। अब स्टॉक से याद रखना ये रूटेड पार्ट होगा बच्चों, कौन सा पार्ट होगा ये? ये होगा रूटेड पार्ट, और ये होगा, आ, the part, the part which is, which is fixed on stalk. ये आप लोग को याद रखना है बच्चों। और ये भी एक मेथड है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का या फिर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का, ठीक है। अब जो सियोन होता है और स्टॉक होता है ना बच्चों, इसमें क्या होना चाहिए, इसमें होना चाहिए बड। अब बड अगर रहेगा तभी, बड अगर रहेगा तभी वो ग्रोइंग पॉइंट अगर प्रेजेंट होंगे तभी ग्रोथ होगी बच्चों। ये बात आप लोग बहुत अच्छे से याद रख लो। सिंपल एग्जाम में पूछे जाने वाला, हम लोग ज्यादातर कंफ्यूज कहाँ हो जाते हैं कि भाई सियोन क्या होता है, स्टॉक क्या होता है। याद रखना स्टॉक वो चीज होती है जो रूट, रूटेड बोलते हैं। एक्चुअली स्टॉक मैंने ये स्पेलिंग गलत लिख दी, एस टी ओ सी के होना चाहिए, ठीक है, S T O C K, okay. तो याद रखना ये चीज है, ग्राफ्टिंग टेक्निक में यही प्रॉब्लम्स, मतलब यही काम होता है। ये एक असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड है बच्चों, ठीक है। अब देखते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्या देखते हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। क्या देखेंगे मेरे बच्चे? सेक्सुअल, देखो सेक्सुअल, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? सिंपल, कैसे ये अलग है असेक्सुअल से? सबसे पहला ये क्या होता है बच्चों? टू गैमेट्स इन्वॉल्व है ना, टू गैमेट्स, टू गैमेट्स इन्वॉल्व्ड है ना, है कि नहीं? दो गैमेट्स इन्वॉल्व होते हैं। अब दो गैमेट किसी एक ऑर्गेनिज्म से तो नहीं आ सकते, इसीलिए बच्चों टू पेरेंट्स इन्वॉल्व। क्या बोल रहा हूं मैं? टू पेरेंट्स है ना, टू पेरेंट्स। एक और चीज याद रखो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है? जेनेटिक मिक्सिंग है ना, जेनेटिक मिक्सिंग होती है, यानी यहां पे जेनेटिक मटेरियल का मिक्सिंग होता है। फिर मैं बोलूंगा बच्चों अब और क्या हो सकता है, फिर जेनेटिक मिक्सिंग होती है तो रिजल्ट्स इन वेरिएशंस है ना, और वेरिएशन जब भी आएगा बच्चों शब्द, तब याद रखना इसके वजह से एवोल्यूशन होगा। क्या होगा मेरे बच्चों? एवोल्यूशन होगा। अब ये किसकी मदद से हो सकता है बच्चों? प्लांट्स में बोल रहा हूं, हाँ, प्लांट्स में ये किसकी मदद से हो सकता है? It occurs with the help of, occurs with the, देखो विथ दी या the help of, help of flower है ना। किसकी मदद से मेरे बच्चों? फ्लावर, फ्लावर की मदद से जो है असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो सकता है। अब फ्लावर के पार्ट्स देख लेते हैं ना मेरे बच्चे, ठीक है। आपको डायग्राम तो पता होगी और टेक्स्ट बुक्स भी आप सामने रख लो जरा। तो फ्लावर्स देखो बच्चों क्या होती है, <clears throat> एक सीरियल आता था बॉयज ओवर फ्लावर्स, ठीक है। तो आ, अभी अभी आता है कि नहीं पता नहीं, मैं देखता तो नहीं था लेकिन सुना बहुत था इस बारे में, ठीक है।
तो फूल है गुलाब का, चमेली का मत समझना, है ना। तो फूल है गुलाब का, चमेली का मत समझना, और आगे का शेर मुझको नहीं आता है, तुम कुछ गलत मत समझना, ठीक है। याद रखते हैं बच्चों फ्लावर्स। तो फ्लावर्स में देखो बच्चों दो पार्ट्स आते हैं। कितने पार्ट्स आते हैं भाई? दो पार्ट्स। एक होता है एसेंशियल, है ना, एसेंशियल वर्ल्स, इनको वर्ल्स भी बोला जाता है, ठीक है बच्चों। क्या बोला जाता है? <clears throat> वर्ल्स बोला जाता है। एसेंशियल फ्लोरल वर्ल्स लिखने के टाइम कैसे लिखने का? एसेंशियल फ्लोरल वर्ल्स। और एक होते हैं असेसरी। असेसरी मतलब supporting, okay. Accessory, non essential नहीं बोलते बच्चों उसको, ठीक है। Essential and accessory, non essential जैसी चीज नेचर में नहीं होती है, याद रखना मेरे बच्चे, बहुत अच्छे से याद रखो, क्योंकि क्या है पता है क्या, यही छोटी छोटी चीजें मैटर करती हैं बच्चों, ठीक है। एसेंशियल फ्लोरल वर्ल्स में याद रखना बच्चा क्या आने वाला है, सिंपल एंड्रोइशियम। क्या? एंड्रो, एंड्रोइशियम, ओके, एंड्रोइशियम। और इसमें आएगा गाइनो, गाइनोइशियम, है ना। एंड्रोइशियम के आगे बच्चों मैं सिर्फ एम लिख देता हूं, क्योंकि ये समझना चाहिए आपने कि ये मेल पार्ट होता है, और गाइनोइशियम के आगे मैं एफ लिख देता हूं, इसका मतलब क्या है, ये फीमेल पार्ट होता है बच्चों। कौन सा पार्ट होता है? फीमेल। जब भी वर्ड एंड्रो आएगा याद रखना मेल है, गाइनो आएगा तो फीमेल है। गायनेकोलॉजिस्ट याद है ना, गाइनो है ना, फीमेल होता है ये शब्द, ओके। फिर उसके बाद असेसरी में दो आएंगे ना मेरे बच्चों, पेटल्स, क्या आएंगे? पेटल्स, और दूसरा होएगा सेपल्स, ओके। बाकी के मैं कुछ नहीं देख रहा हूं, हम सिर्फ जो जो चीजें हमारे टेक्स्ट बुक में इन्वॉल्व है उसी के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। स्क्रीनशॉट निकालते रहो, बड़े सिंपल से नोट्स बना बना के दे रहा हूं बच्चों, ठीक है। उसके बाद देख लो बच्चों फ्लावर का स्ट्रक्चर देख लेते, क्या देख लेते मेरे बच्चे, फ्लावर का स्ट्रक्चर देख लेते। देखेगा अपने के अपने मतलब आ, है क्या नहीं, चलो नहीं है फ्लावर का तो इधर वैसे रेडीमेड नहीं है, अपने को बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो याद रखना बच्चों, थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड चेंज कर देता हूँ इसका, व्हाइट कलर पे आपको डायग्राम बहुत अच्छी दिखेगी, ठीक है। अब देखो फ्लावर्स है भाई तो रेड कलर बनता ही बनता है, हाँ लाल गुलाब बहुत ही सुंदर लगता है ना, सभी को अच्छा लगता है। अभी आ रहा है वैसे सीजन गुलाब का, गुलाब का सीजन आ रहा है, ओके। अब देखो बच्चों ये जो मैंने रंग बिरंगी चीज बनाई है ये है, इसको पेटल बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? पेटल, या फिर इसको कोरोला भी बोल सकते हो, ठीक है। उसी के नीचे ग्रीन कलर की चीज बना रहा हूं बच्चों, देखो ये थोड़े से डार्क ग्रीन लेना पड़ेगा अपने को, है ना, थोड़ा डार्क ग्रीन होना चाहिए। देखो उसी के नीचे ऐसी डार्क ग्रीन चीज बना रहा हूं, ये पेडिसल होता है, और इसके देखो पेटियोल, पेटियोल मतलब वो जो होता है ना जिससे स्टेम को फ्लावर अपना चिपका हुआ रहता है, उसको पेटियोल बोलेंगे। और ये उसके देखो ऐसे ग्रीन ग्रीन पत्ते, कैसे कैसे पत्ते, हरे हरे पत्ते, ओके। और ये ग्रीन कलर के लीव्स होते हैं ना बच्चों, उसको हम सेपल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेपल्स बोलते हैं। अब देखो पिंक कलर की चीज से मैं क्या कर रहा हूं, गाइनोइशियम बना रहा हूं। क्या बना रहा हूं बच्चों? गाइनोइशियम बना रहा हूं, ठीक है। अब देखो ये बड़ी सी डंडी, अब ये डंडी किस चीज की है भाई? ये डंडी किस चीज की है? नहीं सर स्टंप है क्रिकेट का, ऐसा तो नहीं है ना भाई, स्टंप वम्प नहीं है बच्चों। ये जो डंडी है, ये जो डंडी है, ये है बच्चों हमारा गाइनोइशियम, हमारा मतलब फ्लावर का गाइनोइशियम, ठीक है। एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन बता रहा हूं मैं आपको सिर्फ। और ये रेड कलर की तो नहीं बताएंगे, रेड तो हमने यूज कर लिया है, चलो ठीक है, ब्लैक कलर की बता देते हैं। ये देखो दिख रहा है ना, ये ब्लैक कलर की चीज जिसके ऊपर ऐसे दो चीज लगी हुई है, ऐसी कुछ तो भी पाउच लाइक है ना, ये पाउच लाइक स्ट्रक्चर लगा हुआ है। इसको हम बोलते हैं बच्चों, क्या बोलते हैं? अरे क्या बोलते हैं, सिंपल यार। अभी मैं तुम लोग को क्या करता हूँ, डायग्राम्स पे लेबल करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले याद रखो बच्चों, ये है हमारे पेटल्स, ओके। क्या है देखो, जब भी आप डायग्राम ड्रॉ करोगे ना अपने एग्जाम में, कोशिश करो एरोज वगैरह एकदम प्रॉपर रखना, ठीक है, और एकदम नीट एंड टाइडी, जैसे इस तरह से, ठीक है। सेपल्स क्या है बच्चों, ये सेपल्स, ओके। ये फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं बच्चों, याद रखना, ठीक है। ये है हमारा क्या है बच्चों, ये पेटियोल, क्या है, पेटी खोल, पेटी खोल नहीं बच्चों, पेटियोल है। फिर उसके बाद देखो ये एंथर है, क्या है ये, एंथर। और उसके ही नीचे जो एक डंडी जैसी स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, ये है फिलामेंट, है ना। क्या है बच्चा, फिलामेंट। ये दोनों को मिला के बनता है बच्चों हमारा स्टामेन। क्या बनता है, स्टामेन, या फिर मैं बोलूंगा एंड्रोइशियम बनता है। अब देखो ये क्या है, ये है स्टिग्मा। एक सीध में आपने क्या करनी है बच्चों, डायग्राम्स लेबलिंग करनी है। ये है स्टाइल, है ना, स्टिग्मा स्टाइल, और ये है हमारा ओवरी, ठीक है, हमारा मीन्स <laughs> फ्लावर में ओवरी है, ठीक है, ये याद रखो। अब ये तीनों को मिला के क्या बोला जाता है बच्चों, गाइनोइशियम, या फिर मैं बोलूंगा कार्पेल। क्या लिख लेते हैं इसको, कार्पेल। ये पूरी चीजें देखो बच्चों, एकदम गौर से देखो, बड़ी सिंपल है। ये जो एंथर है, ठीक है, यहां लिख देता हूं मैं, एंथर है। एंथर क्या बनाता है बच्चों, पोलन ग्रेन्स। क्या बनाता है, पोलन ग्रेन्स, ओके। और पोलन ग्रेन्स में क्या मौजूद होते हैं, मेल गैमेट्स। कितने, मेल गैमेट्स। लेकिन कितने होते हैं बच्चों, टू मेल गैमेट्स। कितने मेल गैमेट्स होते हैं, दो मेल गैमेट्स। और ओवरी, ओवरी में क्या होता है बच्चा, ओव्यूल होता है। और ओव्यूल में क्या होता है, एग्स होते हैं, ठीक है, ओव्यूल में होते हैं एग्स। ये बहुत अच्छे स्क्रीनशॉट निकाल लेना है, मैंने बड़ा सिंपल करने की कोशिश करी है आपके लिए, ठीक है। अब बढ़ेंगे आगे, और प्लीज कहीं ना भागे, पूरी वीडियो अंत तक देखें। अब देखते हैं बच्चों, सिंपल सी बात है, स्ट्रक्चर ऑफ एंथर हमारा अगला टॉपिक है इसमें, ठीक है। क्या देखते हैं? Structure of anther. Okay, structure of anther क्या बोलता है? बहुत कुछ बोलता है सर। ओके, तो हमारा टॉपिक अब शुरू हो रहा है structure, structure of anther. Okay, anther का हम स्ट्रक्चर देख रहे हैं बच्चा। याद रखो एंथर जो है ये कुछ इस तरह से बना है, बटरफ्लाई शेप होता है ये, ऐसा दिख रहा है ना, ये फिड, आ, फिडजी स्पिनर जैसा दिख रहा है कुछ। ओके, अंदर ऐसे सैक होते हैं बच्चों, क्या होते हैं? सैक होते हैं ऐसे। अगर एंथर की हिस्टोलॉजी हम देखें तो एंथर के अंदर कुछ सेल्स की लेयर होती है। क्या होती है बच्चों? सेल्स की लेयर होती है। अब यहां पे चार सैक है, इसीलिए हमारा एंथर कैसा होता है? टेट्रास्पोरेंजिएट। कैसा होता है? टेट्रास्पोरेंजिएट। देखो कुछ कुछ ये मीनिंग है जो आपको परेशान कर सकते हैं, ये वर्ड्स है जो आपको परेशान कर सकते हैं। तो टेट्रास्पोरेंजिएट मतलब क्या होता है बच्चों? फोर पोलन सैक। कितने? Four, four pollen, four pollen sac. कितनी पोलन सैक होती है मेरे बच्चों? फोर पोलन सैक, ठीक है। और ये एक बात भी याद रखना कि एंथर जो है ये डायथीकस होता है। क्या होता है? इन, डायथीकस मतलब इसके दो हाफ्स होते हैं, दो एंथर लोब्स होते हैं, इसलिए इसको डायथीकस बोला जाता है, ठीक है। अब टीएस ऑफ एंथर, ये वाला फिगर किस चीज का है बच्चों? TS of anther. Okay, TS of anther है ये। अब देखो फास्ट फॉरवर्ड में भाग रही है हमारी गाड़ी। अब ये जो पोलन ग्रेन्स का पोलन सैक है, इसके अंदर जो ये मैं डॉट्स बना रहा हूं ना बच्चों, ये क्या है पता है क्या? ये क्या है पता है क्या? नहीं नहीं आपको नहीं पता, मैं बता देता हूं। ये है पोलन ग्रेन्स। क्या है बच्चों ये? ये पोलन ग्रेन्स है। जब समय आता है ना तो क्या होता है पता है क्या? ये सिंपल सी बात है बच्चों, समय आने के बाद ये दोनों के दोनों भी यूनाइट हो जाते हैं, इसी को डाइहिसेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? डाइहिसेंस बोलते हैं। और ये एक सिंगल लोब बन जाता है और पूरे पोलन ग्रेन्स पोलन सैक से बाहर निकल जाते हैं। ये बात आप याद रख लेना है, ठीक है। क्या याद रखना है? डाइहिसेंस, ठीक है। बहुत अच्छे से आराम से चीजें याद रखनी है। अब इसके बाद अगर मैं टीएस ऑफ एंथर बोलूं, यहां पे मैं लिख देता हूं ऐसे TS of anther. Okay, TS, TS मतलब transverse section of anther. Okay, transverse section of anther. अगर तुम ट्रांसवर्स सेक्शन देखोगे एंथर का तो इसमें बच्चों आप लोग को मिलेंगे टोटल चार लेयर्स। कितने लेयर्स? चार लेयर्स। तो मैं यहां लिख देता हूं एक लेयर अपनी ये एपिडर्मिस, ओके एपिडर्मिस, ये नंबर वन लेयर है। उसके बाद एंडोथेशियम, एंडोथेसियम, ओके। फिर उसके बाद होगी बच्चों मिडल लेयर, मिडल लेयर, ये थोड़ी सी मोटी लेयर होती है, दो से तीन पैरेन्काइमेटस सेल से बनी रहेगी। कौन से सेल से बनी रहेगी ये भी इंपॉर्टेंट है, पैरेन्काइमा सेल्स। किससे बनी रहती है बच्चों? पैरेन्काइमा सेल्स। और लास्ट में होती है बच्चों हमारी कौन सी, कौन सी वाली, कौन सी वाली, कौन सी वाली? टैपेटम। क्या होती है बच्चों? टैपेटम, ओके। और ये टैपेटम का बात याद रखो बच्चों, ये न्यूट्रिशियस होती है। इसका काम क्या होता है? प्रोवाइड, प्रोवाइड नरिशमेंट, ओके, या फिर मैं लिख देता हूं न्यूट्रिशन। अब ये किसको न्यूट्रिशन देगी ना मेरे बच्चों? पोलन ग्रेन को देगी ना। पोलन ग्रेन जो पोलन्स है इसी में तो मेल गैमेट है, पोलन ग्रेन को न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा ना, इसीलिए ये पोलन ग्रेन्स को न्यूट्रिशन देती है। देखो आराम से पूरे फंक्शंस ठीक से याद रखो, इसमें टैपेटम के ऊपर क्वेश्चन बहुत ज्यादा आता है बच्चों, ठीक है, कि भाई टैपेटम के फंक्शन के बारे में क्वेश्चंस आते हैं, तो टैपेटम का फंक्शन क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, ठीक है। टैपेट अपना एंथर में कौन से सेल्स होते हैं, तो याद रखना पैरेन्काइमा सेल्स होते हैं, पैरेन्काइमेटस टिश्यू होता है बच्चों। क्या होता है? पैरेन्काइमेटस टिश्यूज होते हैं। फिर उसके बाद मैं बोलूंगा मिडल लेयर में कितनी लेयर्स ऑफ सेल होती है, तो याद रखना ज्यादा नहीं, बस एक से दो पैरेन्काइमेटस सेल्स की लेयर होती है। और एंडो एपिडर्मिस क्या होती है? ये आउटर सेल्स होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? आउटर लेयर होती है। ये कौन सी लेयर होती है? आउटर लेयर ऑफ सेल्स होती है, ठीक है। डाइहिसेंस मतलब क्या होता है? जब भी दो एंथर लोब्स एक साथ मर्ज होके एक सिंगल बड़ा लोब बना देते हैं, इसको डाइहिसेंस बोला जाता है। और जब भी डाइहिसेंस होता है समझ लेना भैया पोलन ग्रेन्स का अब उड़ान भरने का समय आ चुका है, मतलब पॉलिनेशन होने का समय आ चुका है, तभी डाइहिसेंस होता है, ठीक है। अब देखते हैं हम, हम लोग हमारा माइक्रोस्पोर। माइक्रोस्पोर मतलब अपने पोलन को क्या बोला जाता है बच्चों? देखो ये पोलन ग्रेन है ना, यहाँ पे बन रहा है, देखो क्या है बच्चों, ये पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन, ये पोलन ग्रेन को ही क्या बोला जाता है बच्चों? माइक्रोस्पोर। क्या बोला जाता है? माइक्रोस्पोर। याद रखो छो, छोरो और छोरियों, भाइयों और बहनों, याद रखो इसी को माइक्रोस्पोर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? माइक्रोस्पोर कहा जाता है। अब माइक्रोस्पोर का स्ट्रक्चर देख लेते हैं वही कैसे होता है माइक्रोस्पोर, है ना। ओके, तो माइक्रोस्पोर देखते हैं मेरे बच्चों, स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोर, है ना। स्ट्रक्चर देखो, स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रो, देखो माइक्रोस्पोर। ओके, हमारे माइक्रोस्पोर का, या फिर सिंपल मैं बोलूं टेंशन नहीं आना आपको, इसीलिए पोलन ग्रेन्स का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, ठीक है। पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अब पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर देखो बच्चों, एक सिंपल, अ, सर्कल बनाता हूं मैं यहाँ पे। देखो ये है मेरा सर्कल, और इस सर्कल को है कुछ कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स मतलब यार ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, चलो ठीक है, सर्कल अपने हाथ से ही बनाएंगे अपन। देखो ये है मेरा एक सर्कल, उसके अंदर गोल सा बनाओ, एक और गोल सा बनाओ, है कि नहीं। उसके बाद तुम थोड़ी शेडिंग तो लगाओ, जब तक इस शेडिंग में फिनिशिंग नहीं आए, तुम जल्दी से डायग्राम तो बनाओ। दिख रहा है क्या? अच्छे से टचअप के बाद होगा कौन? पोलन ग्रेन, है कि नहीं? पोलन ग्रेन है ना अपना। देखो अच्छा ये पोलन ग्रेन है पूरा का पूरा। ओके, ये क्या है बच्चा? पोलन ग्रेन है हमारा। ये मैं थोड़ा सा डायग्राम में हमारा समझ जा सकते हैं, लेकिन थोड़ा डिटेलिंग में जाएंगे। एकदम फास्ट बोलते जोर जोर से फास्ट भी नहीं जाना है हम लोग को। जल्दी का काम शैतान का होता है सर, सब्र का फल मीठा होता है, है ना। लेकिन सर हमको मीठा पसंद ही नहीं है, हम तेज खाने वाले लोग हैं। ऐसा है क्या भाई कुछ? लेकिन ऐसा मतलब एकदम तेज भी नहीं खाना चाहिए, अच्छा नहीं होता है। लेकिन पूरा बर्बाद हो गया मेहनत हमारा। ठीक है चलो कोई बात नहीं, मैं क्या करता हूँ इसको रब करके फिर वापस एक नया बना देता हूँ। ओके अब देखो वापस एकदम भारी वाला बनाएंगे बच्चों। अभी ये पहले क्या करेंगे भाई, अंदर वाला गोल बनाएंगे, गोल सा बनाओ, फिर बाहर का गोल थोड़ा ब्रेक दे के बनाओ। ये ऐसा बनाना था मुझको, लेकिन कुछ वो टेक्निकल इश्यूज हो गए मेरे दिमाग में शायद। अब देखो ये अंदर का बनाओ, बाहर से बनाओ, ये बन गया मेरा पोलन ग्रेन। अब ये पोलन ग्रेन मेरे को क्या करेगा बच्चों, पॉलिनेशन का ज्ञान देगा, है ना। अब याद देखो physics ज्ञान पे अब देखने वाले आप लोग पॉलिनेशन ज्ञान, ठीक है। येलो कलर का एक सेल बना रहा हूं बच्चों में, देखो ये पीला सेल, कैसा सेल देखो ये दिख रहा है ना, yellow yellow dirty fellow sitting on the buffalo. Buffalo तो नहीं है भैया यहाँ पे, ये देखो ये डर्ट, डर्टी बोल रहा हूँ, नॉर्मल सा सेल है, दिख रहा है ना ये कि अगर इसको लाइंस नहीं भी बनाए चल जाएगा वैसे, है ना। अब देखो ये एक ऐसा सेल है बच्चों, क्या है ये, ये एक सेल है। और यहाँ पे देखो एक पिंक कलर का, मैं लाइट पिंक कलर का एक बड़ा न्यूक्लियस दूसरा दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब ये टोटल हमारा पोलन ग्रेन है बच्चा, क्या है ये, ये है हमारा पोलन ग्रेन। अब ग्रीन कलर के मार्कर से इसकी लेबलिंग देख लो ठीक से। तो सबसे आउटर लेयर को बोला जाता है मेरे बच्चों, क्या बोला जाता है, एक्साइन। क्या बोला जाता है, एक्साइन, है ना। ये है एक्साइन। अंदर वाला सेल है इंटाइन, है ना। ये जो गैप दिख रहा है ना बच्चों आपको, ये गैप, ये गैप, इसी में से मेल गैमेट और पोलन ट्यूब निकल जाती है। बोला क्या, पोलन ट्यूब निकलती है, उसके साथ में मेल गैमेट्स भी निकलते हैं। कैसे होता है ये पूरा बताने वाला हूं, ठीक है। ये इसको बोलेंगे जर्म पोर। क्या बोलेंगे बच्चों? जर्म पोर। ये पोर, पोर बोलेंगे इसको, पोर। ये है हमारा ट्यूब न्यूक्लियस, है ना, या फिर cell, vegetative cells nucleus, vegetative cell, okay, cells nucleus. वैसे ये ऐसा नहीं लिखना चाहिए मैंने, ठीक है, लेकिन आप लोगों को समझाने के लिए कुछ भी है, ठीक है, ओके। वेजिटेटिव सेल न्यूक्लियस ये है हमारा जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस। किसका न्यूक्लियस है बच्चों? न्यूक्लियस ऑफ जनरेटिव सेल, है ना। न्यूक्लियस ऐसा लिखना चाहिए, nucleus of generative cell, okay, generative cell, है ना। अब क्या होता है मैं अपने आगे आगे देखने वाले हैं, ठीक है, न्यूक्लियस ऑफ जनरेटिव सेल। अब ये जो छुटका सा सेल दिख रहा है ना, वो है हमारा generative cell, okay, generative cell. और इसी जनरेटिव सेल से क्या बनेंगे बच्चों? टू हैप्लॉइड, आगे चल के two haploid non motile, non motile male gametes. MG लिख देता हूं मैं यहाँ पे, बहुत ज्यादा लिखना पड़ेगा नहीं तो, ठीक है। Two haploid non motile male gametes इससे तैयार होने वाले हैं। और ये जो हमारा है क्या, वेजिटेटिव सेल, है ना, वेजिटेटिव सेल। ये जो वेजिटेटिव सेल है आगे चल के क्या बनाएगा बच्चों? ट्यूब न्यूक्लियस। क्या बनाएगा? ट्यूब न्यूक्लियस। क्या बनाएगा बच्चों? ट्यूब न्यूक्लियस बता, सॉरी पोलन ट्यूब बनाएगा, ट्यूब न्यूक्लियस बोल दे रहा मैं भी, है ना। ये बनाएगा पोलन ट्यूब। क्या बनाएगा बच्चों? पोलन, थोड़े भावनाओं में बह गया था मैं, पोलन ट्यूब बनाएगा। क्या बनाएगा बच्चों आगे चल के? पोलन ट्यूब बनाएगा, ठीक है। इसका आराम से स्क्रीनशॉट निकाल लो बच्चों, फिर आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अब याद रखना बच्चों, ये जो एक्साइन है ये बना होता है स्पोरोपोलेनिन से। किससे? स्पोरोपोलेनिन। और ये जो स्पोरोपोलेनिन है ना बच्चों, ये मोस्ट हार्ड या फिर ऐसे बोलेंगे टफ मटेरियल होता है। क्या होता है ये? टफ होता है। और ये पोलन ग्रेन को क्या करता है? प्रोटेक्ट करके रखता है। क्या करके रखता है बच्चों? संभाल के रखता है, सहज के सजोत के रखता है, एकदम एक जगह पे अच्छे से रखता है, ताकि पॉलिनेशन जैसा कार्य कभी फेल ना हो, ठीक है। तो स्पोरे, स्पोरोपोलेनिन जो है ये टफ मटेरियल होता है जो एक्साइन में प्रेजेंट होता है, और एक्साइन में प्रेजेंट होने की वजह से क्या होता है, हमारा पोलन ग्रेन ना बच जाता है बच्चों, ठीक है, याद रखना। अब जनरेटिव सेल और वेजिटेटिव सेल में क्या करते हैं, डिफरेंस देख लेते हैं बच्चों, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहां मैं लिखता हूं generative cell, okay, generative सेल, और यहां लिखते हैं vegetative cell, vegetative, vegetative cell, generative cell and vegetative cell. अब जनरेटिव सेल होता है बच्चों क्या? स्मॉल। ये होता है क्या? लार्ज, है ना। इसमें होता है साइटोप्लाज्म क्या? लेस, लेस साइटोप्लाज्म। इसमें क्या होता है? क्या? मोर साइटोप्लाज्म, क्या? मोर साइटोप्लाज्म, है ना, ज्यादा साइटोप्लाज्म होता है। ये क्या करता है बच्चों? फॉर्म्स मेल गैमेट्स। क्या फॉर्म करता है बच्चों? फॉर्म मेल गैमेट्स, है ना। और ये क्या करता है? फॉर्म्स, फॉर्म्स पोलन ट्यूब। क्या बनाता है बच्चों ये? पोलन ट्यूब बनाता है। क्या बनाता है? पोलन ट्यूब बनाता है, समझ लो, है ना, पोलन ट्यूब बनाता है। थोड़ा सा एक्सक्यूज मी, ठीक है, पोलन ट्यूब बनाता है। ये क्या बनाता है बच्चा? पोलन ट्यूब बनाता है। ये दोनों के बीच का डिफरेंस समझ में आया क्या आप लोग को? समझ में आया क्या? मगज में आया क्या, है कि नहीं? अच्छे से मगज में शायद आप लोग को आ गया होगा, ये बहुत अच्छे से आया होगा, ठीक है। अब यहां तक तो हमने देख लिया, ओके। अब देखो सिचुएशन कैसी होती है जब भी, मतलब डेवलपमेंट कैसा होता है मेल गैमेट का, ठीक है, ये हम लोग देख लेते हैं। तो हमारा माइक्रोस्पोर मदर सेल जो है ना बच्चों, क्या होता है? Microspore mother cells, okay. Microspore mother cells मतलब यहां लिख देता हूं मैं, देख लो, ये हमारा माइक्रोस्पोर मदर सेल, मदर सेल्स है। देखो ये हमारा क्या है? Microspore mother, microspore mother cells. अब ये माइक्रोस्पोर मदर सेल्स का क्या होता है बच्चों? मियोसिस होता है, है ना, मियोसिस होता है। मियोसिस की वजह से इसके चार सेल्स तैयार हो जाते हैं इससे, ठीक है, ये चार है ना। मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, मियोसिस वन होता है, फिर मियोसिस टू होता है, लेकिन मैं बता दे रहा हूं डायरेक्टली चार सेल्स तैयार हो जाते हैं। माइक्रोस्पोर मदर सेल जो होता है ना बच्चों, ये डिप्लॉइड होता है। कैसा होता है? डिप्लॉइड होता है। और जो मेगास्पोर मदर सेल्स है, देखो ये एक क्या होते हैं, ये हैप्लॉइड। क्या होते हैं? हैप्लॉइड, ओके। अब इसमें से एक मेगास्पोर मदर सेल ले लेते हैं, सॉरी एक अपना पोलन ग्रेन का माइक्रोस्पोर ले लेते हैं, ठीक है। अब ये माइक्रोस्पोर है हमारा, एक चुटकी माइक्रोस्पोर की कीमत तुम क्या जानो बाबू, है कि नहीं। तो यहां पे क्या होता है, इसका माइटोसिस होता है बच्चों। क्या होता है इसका? होता है फर्स्ट माइटोसिस। क्या होता है? माइटोसिस वन, या फिर मैं बोलूंगा माइटोसिस वन जैसी कोई कॉन्सेप्ट नहीं होती है, फर्स्ट माइटोसिस होता है, मतलब पहली बार माइटोसिस होता है। इस वजह से Two unequal cells are form. क्या बोलूंगा मैं? Two unequal cells are formed. कितने सेल्स बन रहे हैं बच्चा? टू अनइक्वल सेल्स, मतलब कितने सेल्स बन गए? दो अनइक्वल सेल्स, ठीक है, याद रखना। लेकिन एक अनइक्वल सेल्स बोलने से अच्छा एक काम करेंगे, अनइक्वल न्यूक्लियस बोलेंगे। मैंने थोड़ा सा फिर गड़बड़ कर दी यहाँ पे, कभी-कभी मैं बहुत ज्यादा बर्बादी कर देता हूं, लेकिन टेंशन मत लो बच्चों, मिस्टेक से ही सीखना जरूरी है, ठीक है। टू अनइक्वल न्यूक्लियस बोलना था मुझको, भावनाओं भावनाओं में सेल्स निकल गया। Two unequal cells are formed, okay, दो अनइक्वल सेल्स बनते हैं, सॉरी फिर से सेल आ गया था, न्यूक्लियस बनते हैं, है ना। तो ये हमारा माइक्रोस्पोर है, यहां एक छोटू सेल, यहां एक बड़कू सेल, है ना, छोटू सेल और बड़कू सेल। और बच्चों यही होता है हमारा क्या, क्या, अरे क्या, माइक्रोस्पोर होता है। अब ये माइक्रोस्पोर जो है इसका क्या होगा बच्चों, सेकेंड, सॉरी, सेकेंड मियोसिस तो नहीं होगा, लेकिन जब इसका पोलिनेशन होगा ना, पॉलिनेशन के दौरान ये जो जनरेटिव सेल है ये भी माइटोटिकली क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे, और एक जनरेटिव सेल से तैयार होंगे दो अलग-अलग मेल गैमेट्स, ठीक है। यहां तक शायद आप लोग को समझ में आ गया रहेगा। अब हम क्या देखते हैं, फीमेल गैमेट्स। क्या देखते हैं अभी, देखते हैं हमारा स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल देखते हैं। अभी मेल वाली चीजें खत्म हो गई, ठीक है। The pollen grains are shed from anther at this two cell stage in most of the angiosperm. अब टू सेल स्टेज मतलब कौन सी वाली स्टेज, एक जनरेटिव सेल और एक वेजिटेटिव सेल, और दोनों के मैंने फंक्शंस बता दिए। ओके, अब क्या होता है देखो, सिंपल स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल देखते हैं। क्या देखते हैं बच्चा, स्ट्रक्चर ऑफ ओव्यूल, है ना। Structure, structure of anatropous ovule, anatropous, anatropous ovule, किसका स्ट्रक्चर देख रहे हैं मेरे बच्चों, एनाट्रोपस ओव्यूल का। Now what is this anatropous ovule, ठीक है, इसका डायग्राम बना लेते हैं सबसे पहले। तो क्या करना है बच्चों, आप लोग ने गोल सा बनाओ वापस से, नहीं ओवल सा बनाओ, उसके बाहर भी एक ओवल सा बनाओ, है ना, दो ओवल बन गए। उसके बाद दो गेट्स तुम लगाओ, देखो ये दो गेट्स लग गए, एक गेट को लास्ट तक लेके आओ, उसके बाद छोटू सा एक गेट बनाओ, बन गया हमारा ओव्यूल। समझ गया क्या भाव है कि नहीं? यहां पर एक छोटी सी डंडी ड्रॉ कर देंगे, बन गया मेरा ओव्यूल। ओके, डायग्राम देखो बच्चों, डायग्राम बनाना बहुत सिंपल है, ठीक है। अगर तुम लोग ट्रिक के साथ जाओगे और ये गाने के साथ जाओगे तो अलग-अलग बच्चों मतलब अलग-अलग लेवल में हो सकता है इसका। ओके, अब देखो सिंपल, यहाँ पे होंगे तीन सेल, गांधी जी के तीन बंदर, इनको बोलेंगे हम लोग एंटीपोडल्स। चला जा, देखो सबसे पहले दो पोल्स बनाने, क्या बनाने के, दो पोल्स। पहला वाला क्या है, चलाजा। क्या है बच्चों, चलाजा।
दूसरा क्या है बच्चों, दूसरा वाला, ये वाला पोल कौन सा है? माइक्रोपाइल। ओके, कौन सा पोल है? माइक्रोपाइल। ओके, एक्चुअली ये होता है एक स्पेस जहां से पोलन ट्यूब एंटर करने वाली है। फिर उसके बाद देखो बीच में एक बड़ा सेल बना रहा हूं मैं, जिसमें दो टिम्बर बना रहा हूं, दो डॉट्स बना रहा हूं, मतलब ये होने वाला है हमारा सेकेंडरी न्यूक्लियस। क्या होने वाला है बच्चों? सेकेंडरी न्यूक्लियस, अच्छे से याद रखो, या फिर पोलर न्यूक्लियाई। फिर ये देखो बच्चों, ये दो सहेलियां खड़ी खड़ी साथ में, और उसके साथ में क्वीन भी है पीछे बीच में, है ना, याद रखना। तो ये क्या है हमारा सेकेंडरी, सेकेंडरी न्यूक्लियस है कि नहीं? सेकेंडरी न्यूक्लियस पहले था ना राजू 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 बड़ा है नटखट, बोलता है पटपट, है कि नहीं? वैसे सेकेंडरी न्यूक्लियस के बाद एंटीपोडल, कौन सेल जी? एंटीपोडल। ओके, फिर उसके बाद में ये दो छुटकाऊ से सेल दिख रहे हैं ना, जुड़वा जुड़वा ढोलू और बबलू, है कि नहीं? वो होते हैं ना, क्या नाम होता है वो छोटा भीम में दो के, पता नहीं है मुझको, कमेंट बॉक्स में बता देना बच्चों। छोटा भीम में वो दो जुड़वा कौन होते हैं? ये होते हैं बच्चों सिनर्जिड्स। क्या होता है? सिनर्जिड्स। ये सिनर्जिड्स है हमारे, यहाँ पे थोड़ा सा फाइबर जैसे मैं बाद में बता दूंगा। उसके बाद में ये एग है ना, क्वीन को हमेशा साइड रखो। एग क्या है बच्चों? ये एग सेल, और ये हमारा पूरा ओव्यूल होता है। अब सर कुछ तो भूल गए हो आप, टेंशन मत लो, नहीं भूला हूं, बराबर पूरा चीजें बताऊंगा। ये है बच्चों इंटीग्यूमेंट, मतलब ये कौन सा? Outer integument. Okay, outer integument, ठीक है। क्या है ये? आउटर इंटीग्यूमेंट। और ये अंदर वाला कौन सा? ये ये छुटकू बनाया था ना मैंने, कौन सा? हाँ आ आ आ ये ये हमारा inner integument. Okay, inner integument, outer integument, inner integument, ठीक है, ये अच्छे से याद रखना है। और ये हमारा पूरा ओव्यूल का डायग्राम बच्चों, किसका किसका डायग्राम है? ओव्यूल का। और आपको मैं क्या करता हूं, पूरा का पूरा मैं एक लगे तो आपको वापस बना के दिखाता हूं, ठीक है। याद रखो ट्रिक क्या है बनाने की, ठीक है। पहले क्या बनाना है, ओ एक मिनट, बहुत ऊपर हो गया। ओव्यूल सा बनाओ, सॉरी ओवल सा बनाओ, एक और ओवल सा बनाओ, लेकिन इस बार कॉन्सेंट्रिक ओवल बनाओ, सॉरी इसेंट्रिक ओवल बनाओ, दिख रहा है ना ये वाला, थोड़ा डार्क वाला। फिर बाद में तुम दो गेट्स बनाओ, सॉरी टेढ़ा गेट बन गया था मेरा, दो गेट्स बनाओ, दिख रहा है ना ये दो गेट्स मैंने बना दिया। उसके बाद एक गेट ऐसा पूरा लेके आओ, नीचे तक लेके आओ, इसको बहुत अच्छे से बनाओ, और ये हमारे दो इंटीग्यूमेंट्स आ गए। फिर एक बड़ी सी डंडी बनाओ, हो गया हमारा ओव्यूल रेडी। अब देखो पीले कलर से हम बनाएंगे या फिर अलग अलग कलर से बनाएंगे। देखो ऊपर एंटीपोडल को मैं यूज कर रहा हूँ पिंक कलर, कौन सा कलर, सांगा सांगा कौन सा कलर, पिंक कलर। ओके, उसके बाद येलो कलर से बनाएंगे सिनर्जीड्स। कौन से जीड्स? सिनर्जीड्स। देखो दो सिनर्जीड बन गए। और हमारी क्वीन को कौन सा ग्रीन कलर दे देते क्या? ठीक है, हरी झंडी दे देते इसको, ठीक है, ग्रीन कलर भाई। उसके बाद में याद रखो जो पिंक कलर है हमारा डार्क, ज्यादा ही डार्क हो गया, दिखेगा नहीं, ठीक है। आ, मान लेते लाइट ब्लू कलर का क्या है भाई, ये पर्पल, पर्पल बोल देते इसको, चलो ठीक है। ये सेकेंडरी न्यूक्लियस है बच्चों, क्या ये सेकेंडरी न्यूक्लियस है। याद रखना इसकी लेबलिंग कैसे करेंगे, पहले तो दो पोल्स बनाना, पहले क्या है चलाजा, क्या जा, चलाजा, ओके। ये है हमारा चलाजा। चलाजा के पास वाले सेल कौन थे? एंटीपोडल जी। कौन से? एंटीपोडल, ओके। चलाजा के पास के सेल कौन से? Antipodal cells. फिर ये कौन सी सेल है बच्चों बीच में पर्पल कलर वाले? ये है हमारा सेकेंडरी, सेकेंडरी न्यूक्लियस, ओके। याद रखो, याद रखना इसकी प्लॉइडी लेवल, ये डिप्लॉइड होता है। ये डिप्लॉइड क्यों होता है मैं आगे बताने वाला हूं, टेंशन मत लो, जब डेवलपमेंट ऑफ फीमेल गैमेटोफाइट देखेंगे, ठीक है। ये है बच्चों प्लांट का एग, अंडे का फंडा, आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा, है ना। ये दोनों है सिनर्जिड्स का बंडा, सिनर्जिड्स, है ना, सिनर्जिड्स, ओके ने। उसके बाद में ये जो गैप दिख रहा है ना बच्चों, ये है माइक्रोपाइल। यहीं पे इसके पूरे फंक्शंस लिख के दूंगा बच्चों मैं, ठीक है। माइक्रोपाइल, ये देखो ये वाला, ये वाला अंदर वाला, ये सॉरी ये बाहर वाला, एक तरफ है अंदर वाला और एक तरफ बाहर वाला है। देखो ये अंदर वाला चीज, तो ये क्या है बच्चा? Outer integument, outer integument, okay. ये है हमारा आउटर इंटीग्यूमेंट और ये है हमारा मींस प्लांट का इनर इंटीग्यूमेंट। इतना भी याद रख लिया तो वेल इनफ है, इतना भी बता दिया तो बहुत अच्छा है। अब सेकेंडरी न्यूक्लियस जब बच्चों वन मेल गैमेट के साथ, आ, वन मेल गैमेट, क्योंकि जब पॉलिनेशन होता है ना तो दो मेल गैमेट्स रिलीज होते हैं बच्चों, तो सेकेंडरी न्यूक्लियस क्या करता है, एक मेल गैमेट से फ्यूज हो जाता है और दोनों मिलके क्या बनाते हैं बच्चों, एक अच्छा सा घर बनाते हैं। इसका मतलब प्राइमरी क्या बनाते हैं ये, प्राइमरी एंडोस्पर्म, क्या बनाते हैं, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्या बनाते हैं बच्चों, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनाते हैं, जो कि ट्रिप्लॉइड होता है। कैसा होता है मेरे बच्चों, ट्रिप्लॉइड होता है। कैसा होता है, ट्रिप्लॉइड, मतलब तीन, सॉरी छह, तीन सेट्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। कितने सेट्स, थ्री सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स, याद रखना। सिनर्जिड्स क्या करता है, ये देखो ये क्या करेगा, ये एक को तो जगह ही नहीं रही ना, चलो ठीक है कोई बात नहीं, एक को हम जगह बनाएंगे, क्वीन के लिए जगह बनाएंगे।
है ना, ये पिंक कलर से दिखेगा आपका, क्वीन है तो पिंक होनी चाहिए ना यार, है ना, ऐसा लगता है ना थोड़ा सा रॉयल। <laughs> ओके, तो ये एग देखो plus other male gamete, other MG लिख देता हूं मैं यहाँ पे। यहां दोनों मिलके क्या बनाएंगे बच्चों, एक छोटा सा घर बनाएंगे, जाइगोट बोलेंगे इसको। क्या बोलेंगे भाई, जाइगोट बोलेंगे। ये डिप्लॉइड होता है, कैसे होता है बच्चों, डिप्लॉइड होता है, diploid. Okay, primary endosperm nucleus आगे चल के बनाता है एंडोस्पर्म। क्या बनाता है, एंडोस्पर्म। और एंडोस्पर्म क्या कर, क्या होता है बच्चों, न्यूट्रिशन देता है। किसको, अभी बताएगा मैं किसको न्यूट्रिशन देता है, तुम समझने का काम करो रे। ये बनाता है आगे चल के बेबी प्लांट। क्या बनाता है, बेबी प्लांट। ओके, याद रखना, इतना सारा चीजें लिख रहे हैं बच्चों हम लोग। आउटर इंटीग्यूमेंट आगे चल के क्या बनाता है, हार्ड कवर ऑफ सीड, है ना, hard cover, hard cover of seed, hard cover of seed. आगे इसी को क्या बोलते हैं बच्चों, टेस्टा। क्या बोलते हैं, टेस्टा। तुमने देखा होगा ना, आम की गुठली फेंक के मार दो सिर फट जाएगा किसी का, जोर से मारना है बस आपने तो सिर फट जाएगा। वो जो हार्ड रहता है ना, एकदम कड़क कड़क माल है ना, तो जो कड़क होता है ना वो, तो उसको टेस्टा कहते हैं। और आचार खाते खाते कभी कभी हमारे तालू में देखो एक ट्रांसपेरेंट सी झिल्ली फंस जाती है, है ना, पॉलीथीन जैसी लगती है। तो ये होता है बच्चों इनर इंटीग्यूमेंट। ये होता है आ, ऐसा बोलेंगे डेलिकेट, डेलिकेट कवरिंग, है ना, डेलिकेट कवरिंग। और ये डेलिकेट कवरिंग को ही बोलते हैं हम लोग बच्चा टेगमेन। क्या बोलते हैं, टेगमेन। ओके, ये अंदर के एम्ब्रियो को प्रोटेक्ट करते रहते हैं, ठीक है, मतलब प्रोटेक्टिव होते हैं फंक्शन में। सिनर्जिड माइक्रोपाइल क्या करता है, ये करता है एंट्री ऑफ पोलन ट्यूब। इसका काम होता है सलाम साहब, जैसे पोलन ट्यूब आई, सलाम साहब अंदर जाओ, सलाम साहब यहां से जाओ, है ना, तो ये होता है एंट्री ऑफ पोलन ट्यूब, ठीक है, इसका पॉइंट। और सिनर्जिड क्या बोलता है, अरे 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 चलो चलो मैं आपको लेके चलता हूं आपके डेस्टिनेशन तक, ठीक है, मतलब ये गाइड करता है पोलन ट्यूब को, ये और फिलीफॉर्म अपैरेटस मिलके, ठीक है, तो फिलीफॉर्म अपैरेटस और synergid guides pollen tube, guides pollen tube. अब किसके तरफ गाइड करते रहे, किसके पास जाना है प्रिंस को, अपनी प्रिंसेस से मिलने जाना है, मतलब एग से मिलने जाना है गैमेट्स को। तो मेल गैमेट्स को इन ऑल ये क्या करने वाले, अट्रैक्ट करने वाले। तो बहुत अच्छे से बच्चों एकदम जबरदस्त स्क्रीनशॉट लिख लो इसका, फटाक से स्क्रीनशॉट ले लो इसका। उसके बाद <laughs> उसके बाद हम देखेंगे, खामोश नहीं रहेंगे, development of male gametophyte, a sorry <laughs> female gametophyte. क्या देखेंगे बच्चों, फीमेल गैमेटोफाइट। तो देखो देखते हैं डेवलपमेंट of female female gametophyte, gametophyte. अब ये जो अपन ने देखा ये सेकेंडरी न्यूक्लियस, ये वो सब बनता कैसे, ये देखने वाले बच्चों, ठीक है। तो याद रखना बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से याद रखना है। ये है बच्चा मेगास्पोर मदर सेल, इसको मैं एम एम सी लिख देता हूं, मेगास्पोर मदर सेल। इसका होता है, क्या होता है, देवानंद जी आ गए थे थोड़ी देर के लिए। इसका होगा बच्चों फर्स्ट माइटोसिस, सॉरी फर्स्ट, या ऐसा बोलेंगे मियोसिस वन। क्या होगा इसका, सिंपल मैं मियोसिस लिख देता हूं, ठीक है, मियोसिस। क्या होगा बच्चा, मियोसिस होगा, और इस वजह से तैयार होंगे, हाँ कितने, चार सेल्स, कितने, चार मेगास्पोर्स तैयार होंगे बच्चों। मेगास्पोर मदर सेल याद रखना हमेशा डिप्लॉइड होता है, ये हमेशा हैप्लॉइड होते हैं, एज इनका मियोसिस हुआ है, अच्छे से याद रखना है, समझ गया है तो बहुत अच्छे हैं, ओके। याद रखो बच्चों, इसमें से फिर ये क्या होता है, ये ऊपर के जो तीन हैं, आप नीचे के तीन भी क्या कर सकते हो, डीजनरेट करवा सकते हो, लेकिन ये जो ऊपर के तीन मेगास्पोर्स है ये डीजनरेट हो जाते हैं बच्चों। क्या होता है, डीजनरेट। अब पूरा का पूरा गैमेटोफाइट एक ही स्पोर से बन रहा है, इसीलिए इसको यूनिपोरेट, सॉरी क्या कहते हैं हम लोग, मोनोस्पोरिक कहते हैं। क्या बोलते हैं, मोनोस्पोरिक, बिकॉज एक ही स्पोर से पूरा का पूरा क्या हो रहा है मेरे बच्चा, क्या तैयार हो रहा है, क्या तैयार हो रहा है भाई, सिंपल फीमेल गैमेटोफाइट तैयार हो रहा है, ठीक है। अब यही देखो, यही आगे बढ़ेगा, नन्ना मुन्ना राही हूं, प्लांट का सिपाही हूं। देखो ये आगे बढ़ेगा, इसकी साइज बढ़ जाएगी थोड़ी, मतलब ये अब थोड़ा सा क्या होगा, सेल डिवीजन को प्रिपेयर कर रहा है ना, ये देखो थोड़ी साइज बढ़ गई, मैंने बड़ा बना दिया, एकदम हट्टा कट्टा बना दिया। उसके बाद इसका होगा बच्चों क्या, माइटोसिस वन। माइटोसिस वन की वजह से यहां तैयार होंगे मेरे बच्चे दो न्यूक्लियस। कितने न्यूक्लियस, चलो तो जगह नहीं पुरेंगी, इसी को थोड़ा सा इनलार्ज बता देता हूं, ठीक है, इसको थोड़ा बता देते हैं इनलार्ज। हाँ थोड़ा सा इनलार्ज हो गया बच्चों, इसका हो गया माइटोसिस वन। इसकी वजह से एक न्यूक्लियस से अब कितने न्यूक्लियस तैयार हुए, दो दो न्यूक्लियस तैयार हुए। इसके बाद इसका होता है माइटोसिस टू। अब ये दो न्यूक्लियस से वही कितने, एक दो तीन चार, साला एक का डबल करता है यार, एक का डबल, ये अनुराधा का भाई है ऐसा लग रहा है मेरे को, ठीक है। उसके बाद अब इसका माइटोसिस थ्री होगा बच्चों, चार का आठ है ना, चार के कितने, आठ न्यूक्लियस तैयार हो जाएंगे बच्चों। देखो अभी आठ न्यूक्लियस, एक दो तीन चार, ओव्यूल बाबा का जय जयकार, जय जयकार मतलब एग्जाम में देगा ना अपने को मार्क्स <laughs> है कि नहीं। देखो आठ न्यूक्लियस तैयार हो गए, गिन लो भाई, आठ है पूरे, अच्छे से गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, अरे यार हाँ थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे इसको, इसको एरो को छोटा कर देंगे, इसको बड़ा बना देंगे। ओके, ये ऐसे आठ न्यूक्लियस तैयार हुए भाई, कितने, एक दो तीन, इसको ले लेते चार, एक दो तीन चार। देखो यहां लिख देता हूं मैं कहां कहां माइटोसिस हो रहा है। ओके, यहां हो गया था मियोसिस, यहां क्या हुआ बच्चों, first mitosis. Okay, first mitosis. Okay, उसके बाद ये क्या है, सेकेंड माइटोसिस, और ये क्या है, थर्ड माइटोसिस। ओके, और जब जाके तैयार हुआ ये वाला स्ट्रक्चर। अब अगले पेज पे देखते हैं बच्चों, इस स्ट्रक्चर का क्या होता है, सेल्स क्या होते हैं, रीअरेंज होते हैं। ये सेल्स क्या करेंगे, खुद को रीअरेंज करेंगे। मैं को देखो थोड़ा सा ऐसा बड़ा बना देता हूं मैं, ये एक न्यूक्लियस, ये दूसरा न्यूक्लियस, ये तीसरा न्यूक्लियस, ये चौथा न्यूक्लियस, ये पांचवा न्यूक्लियस, छठा न्यूक्लियस, सातवां न्यूक्लियस, आठवां न्यूक्लियस। तो ये एक एट न्यूक्लिएटेड स्टेज बन गई। क्या बन गई बच्चों, आठ न्यूक्लियस वाली स्टेज। अब इसमें क्या होगा, सेल वॉल फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है। क्या होना स्टार्ट हो जाता है, सेल वॉल फॉर्मेशन। अब जब भी सेल वॉल फॉर्मेशन होती है तो देखो ये हमारा फीमेल गैमेटोफाइट कुछ ऐसे रूप ले लेता है। देख लो इसका ये रूप भी देख लो, है कि नहीं। <laughs> नागिन की याद आ गई मेरे को, बार बार हो गया, अभी अभी तीसरे बार तो एकदम अच्छा ओवल बनेगा भाई। अब देखो ये वाला ओवल बन चुका है हमारा। अब मैं अलग अलग कलर से बता दूंगा आप लोग को सेल, ठीक है। वैसे तो हमने बहुत ज्यादा डिस्कस किया इस चीज को, लेकिन फिर भी देखो बच्चों ये ये तीन ऐसे बेकार से कलर के सेल्स दे बता दिए मैंने यहाँ पे। देखो अच्छा कलर चूज करना था, लेकिन ये भी अच्छा ही है बोलना। अब देखो ये सेल तैयार हो गए सेल वॉल फॉर्मेशन करके। इसका नाम होता है बच्चों कौन से वाले सेल्स, एंटीपोडल सेल्स, बताया था ना अपने चलाजा पे थे। फिर देखो हमारे पर्पल कलर को यूज करते हैं हम लोग, कौन सा वाला पर्पल कलर यूज करते हैं भाई। ये सेल जो बीच में देखो ना, ये वाला न्यूक्लियस और ये वाला न्यूक्लियस, इनके बीच में क्या हो जाएगी, ऐसी सेल वॉल बन जाएगी। तो यहां पे तैयार हो गए भाई दो न्यूक्लियस वाला एक स्ट्रक्चर, जिसको हमने बोला सेकेंडरी न्यूक्लियस, सेकेंडरी न्यूक्लियस, ठीक है।
अब ये जितने भी सेल्स है ना बच्चों, यहाँ पे देखो, यहाँ पे जितने भी सेल है सबके सब कैसे हैं, हैप्लॉइड है। ये जितने भी न्यूक्लियस है ना, ये ये हैप्लॉइड न्यूक्लियस है, ये कोई डिप्लॉइड न्यूक्लियस नहीं है। तो ये भी कैसे होंगे, पूरे के पूरे हैप्लॉइड होंगे, ठीक है। ले अभी इसमें मैंने दो दो डाउट्स बनाए, इसका मतलब क्या है बच्चों, ये है डिप्लॉइड वाला न्यूक्लियस। अब देखो दो अलग कलर यूज करेंगे हम लोग, ग्रीन कलर यूज कर लेते, मान लेते चलो हमारे सिनर्जिड्स के लिए, वहां पे कोई अलग कलर यूज करा था अपने, लेकिन चलो यहाँ पे ग्रीन कलर ले लेते हैं। और जो हमारा रॉयल पिंक कलर है ये हम लोग यूज करते हैं हमारी रानी साहिबा के लिए, जो कि हमारा एग सेल होगा। क्या होगा, एग सेल होगा। सेकेंडरी न्यूक्लियस को छोड़ दिया जाए तो पूरे के पूरे सेल्स हैप्लॉइड होते हैं बच्चों, ठीक है, याद रखना, बहुत अच्छे से याद रखना। अब सिंपल देखते हैं हम लोग फर्टिलाइजेशन। शायद आप लोग को ये समझ में आ गया रहेगा, फिर भी मैं आपको एक बार और क्या करता हूं, लेबलिंग बता बता देता हूं। ये तीनों के तीनों क्या है, अरे कौन है ये तीन, एंटीपोडल है। कौन है, एंटीपोडल है। ये है हमारा सेकेंडरी न्यूक्लियस, इसी को पोलार न्यूक्लियाई भी बोल सकते हो बच्चों, ठीक है, सेकेंडरी न्यूक्लियस। इनके आगे मैं इनकी प्लॉइडी लेवल भी लिख देता हूं ताकि आप लोग को ये टंटा हमेशा का क्या हो जाए, आपके दिमाग से निकल जाए। अरे ये होता है हैप्लॉइड, ये होता है डिप्लॉइड। देखो ये है एग, ये भी होता है हैप्लॉइड, और ये दोनों मिलके इनको बोला जाता है सिनर्गिड्स, सिनर्जिड्स, सॉरी गिड्स बोलो जिड्स बोलो, बस बोलो यार, कुछ तो बोलो, कुछ तो याद रखो यार। और हाँ, लेक्चर अच्छा लग रहा हो ना, लाइक करो बिंदास, शेयर करो बहुत सारों के साथ, व्यूज मिलने चाहिए थोड़े से यार, है ना, थोड़ा सा मतलब बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं यार हम लोग, है ना। और आप लोग जब ऐसे लाइक्स वाइक्स करते हो ना, थोड़ा मोटिवेशन आ जाता है, जबरदस्त वाला मोटिवेशन आता है, ठीक है। और मोटिवेट अगर हो गए तो और ज़्यादा एफिशिएंसी बढ़ती है और बेस्ट तरीके के रिजल्ट्स हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। और आप लोग में मेरे को बिलीफ है, मेरे को पता है आप लोग जी भर के शेयर करने वाले हो, ठीक है। जल्दी से करो बात। आगे देखो बच्चों, आप फर्टिलाइजेशन देखते हैं, क्या देखते हैं, हाय फर्टिलाइजेशन, ओके। अब देखते हैं फर्टिलाइजेशन, ठीक है, क्या देखते हैं, फर्टिलाइजेशन। देखो बच्चों ये है फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन है ना। What is fertilisation? ये होता है बच्चों union of haploid male gamete with haploid female gamete to form diploid zygote. तो सिंपल में अगर ऐसा लिख दूं तो मेल गैमेट, मेल गैमेट है ना, जो कि हैप्लॉइड होता है, प्लस फीमेल गैमेट है ना, जो कि हैप्लॉइड ही होती है, है कि नहीं। और इन दोनों का रिजल्ट क्या होता है बच्चा, दोनों का रिजल्ट क्या होता है, ये होता है जाइगोट, है ना।
ये होता है जाइगोट, जो कि डिप्लॉइड होता है। इसी को हम फर्टिलाइजेशन बोलते हैं बच्चों। फर्टिलाइजेशन को बोला जाता है सिनगैमी। क्या बोला जाता है? सिनगैमी। इसको सिनगैमी भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? सिनगैमी भी इसको कह सकते हो आराम से, ठीक है। अब यहां पे जो प्लांट्स होते हैं बच्चों, एंजियोस्पर्म्स, क्या एंजियोस्पर्म है ना, एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं इनमें होता है बच्चों डबल फर्टिलाइजेशन। कौन सा फर्टिलाइजेशन? डबल फर्टिलाइजेशन। कौन सा फर्टिलाइजेशन होता है? डबल फर्टिलाइजेशन। अब तुम मेरे दिमाग में आ रहा होगा ना, अरे यार सर डबल फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, है ना, दिमाग में आता होगा। तो डबल फर्टिलाइजेशन कुछ नहीं होता है बच्चों, याद रखो। क्या होता है? वन मेल गैमेट, ध्यान से देखो, वन मेल गैमेट है ना, शिनचैन भाई भी अच्छे से पढ़ रहे हैं आजकल। ये किसके साथ में फ्यूज होता है? एग के साथ में। क्या बन गया भाई? जाइगोट बन गया। जाइगोट क्या बन गया भाई? जाइगोट। और दूसरा मेल गैमेट मतलब सेकेंड मेल गैमेट, एमजी लिख रहा हूं मैं सिर्फ, ठीक है। मेल गैमेट मतलब एमजी होता है। ये किसके साथ फ्यूज होता है? सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ, मतलब एसएन के साथ। एसएन माने सेकेंडरी न्यूक्लियस, ध्यान दो, एसएन वगैरह क्या है सर ये समझ नहीं रहा है अपने को, तो ऐसा मत बोलो, ठीक है। तो याद रखो सेकेंडरी न्यूक्लियस न्यूक्लियस के साथ में क्या कर रहा है भाई? फ्यूज कर रहा है। क्या कर रहा है? फ्यूज कर रहा है ना। याद रखो ये सेकेंड हैप्लॉइड डिप्लॉइड होता है, ये तैयार करेगा प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। क्या तैयार करेगा? प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। और याद रखना ये ट्रिप्लॉइड होता है, इसमें तीन सेट्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। उसके बाद उसके बाद उसके बाद यो यो उसके बाद याद रखना जाइगोट से बनता है बच्चों हमेशा बेबी प्लांट, या मैं बोलूं एम्ब्रियो। क्या बोलूंगा इसको मैं साइंटिफिक लैंग्वेज में? एम्ब्रियो। और इससे बनेगा बच्चों, प्राइमरी एंडोस्पर्म से बनता है हमारा एंडोस्पर्म, है ना, एंडोस्पर्म। एम्ब्रियो आगे चल के क्या बनता है बच्चों? प्लांट। अब इतना तो नहीं बनाई है, दोनों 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 भी कहाँ होते हैं? ये दोनों भी कहाँ होते हैं? ये दोनों, है ना, ये दोनों भी सीड में होते हैं बच्चों। और इसी से अपना अगला कॉन्सेप्ट आने वाला है सीड, लेकिन उसके पहले हम क्या करेंगे, पॉलिनेशन देख लेते हैं, ठीक है। अब ये पूरा डबल फर्टिलाइजेशन होता कैसे, इसका एक फ्लो चार्ट देखते हैं, ठीक है, याद रखते हैं। अब देखो क्या होता है, ये पोलन ग्रेन है, है ना, देखो पोलन ग्रेन, ये आए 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 पोलन ग्रेन्स, देखो ये हमारा स्टिग्मा, ये हमारी स्टाइल, और ये हमारा मतलब प्लांट का है सब, ये हमारा नहीं है कुछ, ठीक है। ये प्लांट का ये ओव्यूल है बच्चों, ठीक है, याद रखो, दो ही ओव्यूल बना रहा हूं मैं, ये ऐसे दो इधर से दो इधर से, समझ रहा किधर किधर से ला रहे हैं हम लोग चीजें उठा के, है ना। ये ओव्यूल है, अब एक अलग कलर देख लो, पोलन ग्रेन आए, ये बैठ गया यहाँ पे, है ना, ओए बैठ गया अच्छे से, पोलन ग्रेन बैठ गया, आ बहुत अच्छे। अब देखो ये पोलन ग्रेन ने अपनी पोलन ट्यूब छोड़ दी, क्या छोड़ दी, पोलन ट्यूब छोड़ दी। ओए समझ लो जल्दी। अब ये पोलन ट्यूब बच्चों ऐसे ही आ रहा है, हाँ हाँ जा, देखो ये पोलन ट्यूब गई है ना, ये ओव्यूल में एंटर कर रही है। अब पोलन ट्यूब के अंदर बच्चों येलो कलर से दिख रहे होंगे कि नहीं आपको पता नहीं, लेकिन फिर भी मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, दो मेल गैमेट्स दिख रहे होंगे, है ना। ये ऐसे पूरा का पूरा डबल फर्टिलाइजेशन होता है, ठीक है। अब इसमें से क्या होता है, एक मेल गैमेट सेकेंडरी न्यूक्लियस के साथ में रिएक्ट करता है और दूसरा फी, फी, मेल गैमेट एग के साथ में रिएक्ट करता है, और वो अपन ने जो दो स्ट्रक्चर अभी जस्ट कुछ देर पहले देखे वो बन जाता है, ठीक है। और ये पूरी प्रोसेस ऐसी होती है, ठीक है, इसको सिनगैमी बोलते हैं। और इसको याद रखना बच्चों, एंडोस्पर्म सिनगैमी किसको बोलेंगे, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट क्या कर रहे हैं, फ्यूज होके डिप्लॉइड जाइगोट तैयार कर रहे हैं, इसको सिनगैमी बोलेंगे। और ट्रिपल फ्यूजन किसको बोलेंगे, जहां पे डिप्लॉइड सेल हैप्लॉइड के साथ फ्यूज हो रहा है, ट्रिप्लॉइड सेल बना रहा है जिसका नाम है एंडोस्पर्म, इसको हम कहेंगे बच्चों ट्रिपल फ्यूजन। क्या कहेंगे, ट्रिपल फ्यूजन। लगे तो मैं क्या करता हूं, यहाँ पीछे वाले पेज पे लिखा कर दे देता हूं आपको ये वाला, है ना। तो जो भी ये बनने की प्रोसेस है ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला, कौन सा वाला कहाँ गया, हाँ ये इसको बोलेंगे हम लोग सिनगैमी। क्या बोलेंगे, सिनगैमी। और इसको ये वाला जो प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनने की प्रोसेस है इसको बोलेंगे ट्रिपल फ्यूजन। ओके, यहां तक शायद आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया रहेगा, ठीक है। अब बढ़ जाएंगे आगे की ओर। ओके, तो टेंशन मत लो बच्चों, थोड़ी वीडियो आज बड़ी होने वाली है क्योंकि चैप्टर भी बड़ा है, इसके बाद की और ज़्यादा बड़ी हो सकती है, शायद वन शॉट नहीं टू शॉट में लेना पड़े वो चैप्टर को, जिसका नाम है हमारा कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। बहुत बड़ा चैप्टर है, चार घंटे का वीडियो बन जाएगा, तो इतना नहीं टू शॉट में लेंगे उसको, ठीक है। तो वन शॉट वन शॉट करके ऐसा कर लेंगे, वन शॉट पूरा नर्वस सिस्टम, वन शॉट पूरा एंडोक्राइन सिस्टम, तो जाके वो टू शॉट लेक्चर बनेगा, ठीक है। यहां तक शायद आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और बच्चों देखते हैं पॉलिनेशन। याद रखने वाली बात कौन सी है, तो जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है वो मोनोस्पोरिक होता है बच्चों। क्या बोल रहा हूं मैं बार बार, मोनोस्पोरिक। मोनोस्पोरिक क्यों कहते हैं इसको, पूरी वीडियो इसलिए बोल रहा हूं, अंत तक देखो। मोनोस्पोरिक, ये कुछ कुछ नाम जो मैं लूंगा ना, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट नाम है बच्चों, ठीक है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट नाम है। याद रखो कि मोनोस्पोरिक क्यों बोलते हैं इसको, मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट क्यों बोलेंगे, बिकॉज देखो मायोसिस के बाद में चार माइक्रोस्पोर्स थे, मेगास्पोर्स तैयार होते हैं, नॉट माइक्रो, चार मेगास्पोर्स होते हैं। अब इसमें से क्या हो रहा है बच्चों, तीन हो जा रहे हैं डीजनरेट, और सिर्फ एक से ही पूरा का पूरा मेल गैमेट, फी, फीमेल गैमेटोफाइट बन रहा है, इसीलिए इसको मोनोस्पोरिक कहेंगे। क्या कहेंगे बच्चों, मोनोस्पोरिक कहेंगे, ठीक है। अच्छे से याद रखना इसको मोनोस्पोरिक क्यों हम कहते हैं। और वैसे भी शायद आई थिंक सो पानी पीना सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, आप भी पानी पिए।
अब बढ़ते हैं आगे की ओर, ठीक है। वन शॉट लेक्चर बहुत बड़ा होने वाला है और वन स्ट्रोक में अपन खत्म कर रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं बच्चों क्या पॉलिनेशन, क्या देखते हैं पॉलिनेशन, क्या देखेंगे पॉलिनेशन, है ना। क्या होता है बच्चों पॉलिनेशन? ये होता है, ज्यादा कुछ नहीं याद रखना है आप लोग को, ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स। क्या पॉलिनेशन मतलब क्या? Transfer of pollen grains. Pollination माने ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स। अब याद रखना तीन टाइप के पॉलिनेशन होते हैं according to this transfer. Okay, यहां पे एक तीसरा वाला यहां लिख देंगे, ठीक है। तीन टाइप के होते हैं। एक तो होता है भैया ऑटो, ऑटो चलाओ, क्या करो, ऑटो चलाओ, टेस्ला ऑटो चलाओ, ऑटो, टेस्ला ऑटो मतलब बस सब ऑटोमेटिक हो रहा है, ठीक है। ऑटोगैमी क्या होता है? ये गैमी गैमी शब्द बहुत आते हैं बच्चों इस चैप्टर से, हाँ, जो कंफ्यूज करेंगे। सिनगैमी, ऑटोगैमी, गाइटोनोगैमी में फर्क समझ लो। दूसरा होता है गाई टोनोगैमी, ओके, और लास्ट होगा जेनोगैमी, ओके। याद रखना है आप लोग ने, ये तीन तीन टाइप के होते हैं। ए जी एक्स, क्या ए जी एक्स, याद रख लो। ऑटोगैमी, गाइटोनोगैमी, जीनोगैमी। ऑटोगैमी क्या होता है देख लो भैया, देखो ऑटोगैमी मतलब क्या, pollination, transfer of pollen grain. देखो ये वाला सेंटेंस आपको ना एज इट इज यूज करना है, बस आगे के शब्द बदलते जाने हैं, ठीक है। Transfer of pollen grain from anther to stigma, क्या यहाँ पे और कुछ मैं ऐड कर सकता था, फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा लिख देता हूं, फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, है ना, from anther to stigma of, देखो ऑफ सेम सेम फ्लावर, क्या बोल रहा हूं मैं, anther to stigma of same flower. जब भी सेम फ्लावर में क्या होगा, पॉलिनेशन होगा, वही फूल का पोलन ग्रेन उसी फूल के स्टिग्मा पे जाके लैंड करेगा, इसी को क्या कहा जाएगा बच्चों, ऑटोगैमी, ठीक है। अब याद रखो यहां पे क्या होता है, से डिफरेंट फ्लावर, क्या होता है यहां पे, डिफरेंट फ्लावर सेम प्लांट होता है, okay, different flower same plant, क्या होता है, डिफरेंट फ्लावर सेम प्लांट। और जीनोगैमी में क्या होता है बच्चों, different flower Different flower different plant, different flower different plant same species. क्या याद रखना है? स्पीशीज कैसी होती है? सेम सेम होती है, है ना। Same flower, sorry different flower different plant same species. तो डेफिनेशन कैसे आएगा? ऑटोगैमी मतलब क्या? ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन। देखो, transfer of pollen grain from anther to stigma of same flower is called as autogamy. क्या बोलेंगे बच्चों? ऑटोगैमी। और गाइटोनोगैमी क्या होता है? देखो simple, transfer of pollen grain from anther to stigma of different flower belonging to same plant. Same मतलब वही है, हमारी सामने वाली खिड़की में, तो ऐसा बोलो हमारी सामने वाली ब्रांच में एक दूसरा पौधा नहीं दूसरा फुलवर रहता है। फुलवर मतलब फ्लावर बोल रहा हूं मैं, ठीक है। दूसरा फ्लावर रहता है, तो यहां से पोलन वहां फेंकना है और पॉलिनेशन हो जाना है, याद रखना। और जीनोगैमी में क्या होता है भाई? हमारे सामने वाली खिड़की में एक दूसरा पौधा रहता है, उसके ऊपर दूसरा फूल रहता है और पोलन ग्रेन यहां से वहां फेंकना है। तो याद रखना है, बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। यहां तक शायद आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं बच्चों एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। क्या देखते हैं? एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। ज्यादा नहीं बाकी है, आई थिंक सो थोड़ा बाकी है चैप्टर, और अपने को 40 मिनट्स में अपन लोग खत्म कर देंगे इस चैप्टर को शायद। हाँ, शायद बोल रहा हूं मैं क्योंकि बड़ा चैप्टर है ना बच्चा, याद रखना बहुत बड़ा चैप्टर है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। एपोमिक्सिस वगैरह है, ज्यादा कुछ है नहीं, पूरी टेक्स्ट बुक अपन फॉलो कर रहे हैं, टेक्स्ट बुक की एक एक बिट को उठा रहे हैं यहां से, ठीक है। अब देखो बच्चों क्या क्या देखना है? अरे भाई क्या देखना है? एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। क्या देखेंगे? एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन। क्या देखेंगे? एजेंट्स। ऐसा लग रहा है ना एजेंट्स ऑफ शील्ड्स, एक सीरीज आती है बच्चों, मार्वल फैंस को पता होगा। एजेंट्स ऑफ पॉलिनेशन याद रखना। एजेंट्स कितने? दो टाइप के एजेंट्स होते हैं बच्चों। एक तो होता है एबायोटिक, पहला वाला कौन सा है? एबायोटिक, और दूसरा होता है biotic. Abiotic and biotic. Abiotic में दो होते हैं बच्चों, कौन से? एनेमोफिली। देखो यहीं पे उसका मैं लिख के दे देता हूं क्या होता है। ये पॉलिनेशन बाय एयर होता है, ठीक है। और दूसरा होता है हाइड्रोफिली। क्या होता है? हाइड्रोफाइली या phily, pollination with the help of water, ठीक है, pollination with the help of water, और ये होता है एयर। बायोटिक में तीन याद रखने बच्चों अपने सिलेबस के हिसाब से। पहला होता है एंटोमो, याद रखना एंटोमो मतलब इंसेक्ट्स, एंटोमोफिली।
दूसरा होता है क्या, दूसरा क्या होता है, हाँ, क्या होता है, देखो ऑर्निथोफिली, क्या ऑर्निथोफिली। और तीसरा होता है कायरोप्टेरोफिली, ओके कायरोप्टेरोफिली। और एंटोमो याद रखना बच्चों क्या होता है, इंसेक्ट्स, कीड़े क्या करेंगे, पॉलिनेट करेंगे। ऑर्निथोफिली में क्या याद रखना है बच्चों, बर्ड्स, क्या बर्ड्स, पंछी बनो उड़ता फिरो मस्त गगन में, पॉलिनेशन करो अपने ही चमन में, याद रखना। चमन मतलब गार्डन होता है बच्चों, ठीक है, चमन मीन्स होता है गार्डन, ओके गार्डन में पॉलिनेशन होगा ना, गार्डन में होते हैं फूल और फूल के साथ आते हैं भौरे, है ना, वो भौरों का क्या काम होता है, भंवरों का काम क्या होता है, पॉलिनेशन करवाना, ठीक है, याद रखना। कायरोप्टेरोफिली में होता है बैट्स, भाई क्रिकेट की बैट नहीं होती है, चमगादड़, जिसका सूप बड़ा चाइना को पसंद है, है ना, बड़ा महंगा बिकता है, मैंने सुना वहां पे। ओके तो क्या करें अभी, कुछ भी यार, ऊंचे लोग ऊंची पसंद तो भी नहीं बोल सकते, कुछ और ही पसंद है इनकी, है ना। तो याद रखना अच्छा, ये पूरा का पूरा अच्छे से कॉपी कर लो, कॉपी मतलब स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में आप नोट्स निकाल सकते हो इसके। अब इनके अडेप्टेशंस याद रखने बच्चों, अडेप्टेशंस हम लोग सिर्फ डिस्कस कर लेते हैं ऐसे, क्योंकि लिखने का लिखने के लिए गए तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अडेप्टेशंस इनके कैसे होते हैं, जैसे एनिमोफिलस फ्लावर में देखना, छोटे छोटा फूल है ना, ज़्यादा पोलन ग्रेन्स, छोटा फूल ज़्यादा पोलन ग्रेन्स, हल्के पोलन ग्रेन्स, है ना। अब हवा में अगर उड़ना है, हवा में उड़ता जाए, क्यों उड़ना है, है ना, लाल दुपट्टा मलमल का नहीं उड़ाना है हम लोग को, ऐसा छोटा सा हल्का पोलन ग्रेन्स उड़ाना है। अगर पोलन ग्रेन को उड़ाना है तो उसका वेट कैसा होना चाहिए बच्चों, लाइट, ऊपर से वो एरोडायनामिक होना चाहिए। कैसा होना चाहिए बच्चों, एरोडायनामिक होना चाहिए। उसके बाद मैं बोलूंगा आप लोग को ड्राई होना चाहिए ये, है ना। फिर मैं बोलूंगा इनके फ्लावर्स में कलर रहा नहीं रहा कोई फर्क नहीं पैंदा। उसके बाद में मैं बोलूंगा आपको कि इन इनके आ, बोलूँगा सिंपल फ्लावर्स के जो एंथर्स हैं, एंथर हवा के कांटेक्ट में रहना ज़रूरी है, ये भी आप लोग को अच्छे से ध्यान रखना है, क्योंकि जैसे हवा आएगी मस्तानी तो पोलन पोलन ग्रेन्स मस्त एंथर से आराम से उड़न छू हो जाएंगे, है ना। उसके बाद में फ्लावर्स में नेक्टर रहा नहीं रहा कोई फर्क नहीं होना, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। फिर मैं बोलूँगा फ्लावर फ्लावर्स में फ्रेग्रेंस रही नहीं रही कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो फ्लावर्स छोटे होते हैं, कोई फ्रेग्रेंस नहीं होता है, एकदम नॉर्मल कलर के होते हैं, कलर होता ही नहीं है, सिंपल वाइट कलर के होंगे। एंथर एक्सपोज होता है एयर को। ये सब एडेप्टेशंस आपने याद रखने हैं एनिमोफिलस के लिए। एरोडायनामिक पोलन ग्रेन्स होते हैं ताकि हवा को आराम से काट के जा सकते हैं, लाइट वेट होते हैं ताकि पंछी बनो उड़ता फिरो एकदम मस्त गगन में, गगन में लार्ज अमाउंट में पोलन ग्रेन्स बनेंगे बच्चों, क्योंकि अगर श्योरिटी नहीं है तो क्या होता है, ज्यादा अमाउंट में बनाना पड़ता है ताकि क्या होता है, श्योरिटी हो जाए पोलिनेशन की।
उसके बाद हाइड्रोफिलस में क्या होगा बच्चों, पोलन ग्रेन्स गीले नहीं होंगे, उनकी डेंसिटी वेरी करेगी। उसके बाद मैं बोलूंगा इनके फ्लावर्स के ऊपर भी क्या होगा, फ्लावर्स नॉर्मली होंगे क्योंकि कीड़े अट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद फ्लावर के ऊपर एक कवरिंग होगी जिसको म्यूसिलेज बोलेंगे, जिसकी वजह से फ्लावर्स भी गीले नहीं होंगे, अनवेटेबल होंगे। पोलन ग्रेन्स पे भी क्या होगा, म्यूसिलेज का कवरिंग होगा। फिर मैं बोलूंगा नेक्टर और फ्रेग्रेंस इन फ्लावर्स में नहीं होंगे क्योंकि इनको जरूरत नहीं है, पानी अपना काम कर रहा है, हमारे पास पानी की शक्ति है, वाटर रेंजर्स है ये सब, ठीक है। उसके बाद बायोटिक एजेंट्स में एंटोमोफिली, देखो फ्लावर्स एकदम मस्त स्मेल वाले होंगे क्योंकि कीड़ों को स्मेल पसंद है, ठीक है, कीड़ों को स्मेल पसंद है। मैं बोलूंगा फिर उसके बाद में फ्लावर्स में अच्छी ओडर तो होगी, फिर नेक्टर भी होगा ना, आएंगे क्या स्मेल सूंघते सूंघते बस आ जाएंगे चुपचाप, तो नेक्टर भी तो चूसेंगे वहां से फ्लावर से, तो नेक्टर होगा। बड़े बड़े फ्लावर्स होंगे, कुछ कुछ फ्लावर में तो मैकेनिज्म्स होंगे, जैसे कीड़ा लैंड करेगा सामने एंथर ऐसे आ जाएगा, आइए अप ऐसे बोले, आइए पधारिए कीड़े महाशय जी, अपने ही फ्लावर में स्वागत है, हू, स्वागत है, है कि नहीं, तुरंत एंथर ऐसे बाहर, तो फिर बताना पड़ेगा कीड़े को अपने ही इंसेक्ट जी, है कि नहीं, बिल्कुल ऐसे ही होगा। फिर उसके बाद मैं बोलूंगा इनके पास होते हैं, इन फ्लावर्स के पास होते हैं नेक्टर ग्लैंड्स, तो ये नेक्टर भर भर के नेक्टर्स बनाते हैं। फिर प्लस इनके पोलन ग्रेन्स थोड़े स्टिकी होंगे ताकि पैर पे आराम से चिपक सके। उसके बाद अब देखते हैं बच्चों बर्ड्स के थ्रू पॉलिनेशन। अब इन फ्लावर्स का शेप बड़ा होगा लेकिन इन फ्लावर्स में स्मेल इतनी खास नहीं होगी, बिकॉज याद रखो बर्ड्स की सूंघने की शक्ति जो है, शक्ति ये थोड़ी सी कम होती है, लेकिन नेक्टर भर भर के बनेगा गुरु, ठीक है, समझना ये ये एक चीज इंपॉर्टेंट याद रखो, डाइल्यूट नेक्टर बनेगा। इनके भी पोलन ग्रेन स्टिकी होंगे और स्पाइनी होंगे ताकि वो फेदर्स से आराम से चिपक सके, ठीक है। और लास्ट में कायरोप्टेरोफिलस फ्लावर, इनके एक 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 एग्जाम्पल्स याद रख लेना बच्चों, ठीक है। जैसे बर्ड वाला याद रखना बॉम्बैक्स, कैलिस्टेमॉन, कैलिस्टेमॉन एक्चुअली क्या था, एक वो था, क्या बोलते हैं, डिजीमॉन आता था शो, उस पर कैलिस्टेमॉन था, कैलिस्टेमॉन। फिर बाद में बुटिया, फिर बाद में कायरो, अपना जो कायरोप्टेरोफिलस फ्लावर है, एडनसोनिया, काइगेला और एंथोसिफेलस जो है कड़म ट्री होता है ना उसको, ये तीन एग्जाम्पल याद रखो। सबसे इंपॉर्टेंट बात कायरोप्टेरोफिलस में, देखो बैट्स थोड़े नास्टी होते हैं, तो नास्टी बैट्स को क्या चाहिए, ऐसी गंदी स्मेल वाला फ्लावर चाहिए। तो इनके फ्लावर एक तो रात में खुलते हैं, मतलब ब्लूम होते हैं, और प्लस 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 इनके फ्लावर्स रात में ब्लूम होने के वजह से साथ ही साथ इनके फ्लैशी फ्लोरल वर्ल्स होते हैं, एडिबल पोलन ग्रेन्स होते हैं, ठीक है, आराम से याद रखो।
अब कुछ देखेंगे बच्चों आउटब्रीडिंग डिवाइसेस, मतलब ऐसे डिवाइसेस जो प्लांट ने तैयार किए गए हैं, प्लांट द्वारा फ्लावर में तैयार किए गए हैं ताकि सेल्फ पॉलिनेशन ना हो। क्या? सेल्फ पॉलिनेशन नहीं होना चाहिए, इसीलिए प्लांट ने क्या किया है, कुछ ऐसे डिवाइसेस तैयार किए हैं जिसको हम बोलते हैं आउटब्रीडिंग डिवाइसेस। क्या बोलते हैं? आउटब्रीडिंग। क्या जरूरत है सर इसकी, है ना? अपना सेल्फ पॉलिनेशन में हो जाता है ना काम, क्यों फालतू में अपना एनर्जी वेस्ट करना। देखो बच्चों, जब भी सेल्फ पॉलिनेशन होता है no doubt pure line variety maintained होती है, लेकिन एक समय के बाद उनका क्या हो जाता है पता है क्या? सिंपल अगर मैं बोलूं, एक समय के बाद में क्या होता है, पूरे के जो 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 फ्लावर्स हैं तो मतलब उनका जो लीनिएज है या फिर मैं बोलूंगा जेनेटिक्स है, ये कमजोर होना स्टार्ट हो जाता है। अब अगर जेनेटिक्स कमजोर हो जाएगा ना बच्चा, तो क्या होगा, सिंपल सी बात है, वेरिएशंस नहीं होंगे और एवोल्यूशन पे फर्क पड़ता है। तो प्लांट्स को भी अपना एवोल्यूशन करने का फुल ऑन अधिकार है ना, तो यही एवोल्यूशन करने के लिए प्लांट ने आउटब्रीडिंग डिवाइसेस तैयार किए गए हैं। तो आउटब्रीडिंग डिवाइसेस में सबसे पहले देखो क्या आता है, डाइकोगैमी। क्या आता है बच्चों? डाइकोगैमी, ठीक है। क्या है सबसे पहले? डाइकोगैमी। अब डाइकोगैमी में दो चीजें याद रखनी है आपको, प्रोटैंड्री, प्रोटैंड्री और दूसरा है प्रोटोगाइनी, है ना, प्रोटोगाइनी, ठीक है, प्रोटैंड्री एंड प्रोटोगाइनी, वाई लिखना था। प्रोटैंड्री में क्या होता है बच्चों, देखो एंड्रोइशियम मैच्योर्स अर्लियर, मतलब पहले क्या होता है, एंड्रोइशियम पहले ही मैच्योर हो जाता है। इनके एग्जाम्पल भी आप लोग को याद रखने बच्चों, ठीक है। Androecium matures matures earlier, E A R L I E R, है ना। एंड्रोइशियम पहले हो जाता है लेकिन गाइनोइशियम मैच्योर ही नहीं होता। अब अगर यार मामाची लड़ मामाची पोरगी वाला एक कॉन्सेप्ट होता है, देखो अगर समझो मामा बोलते हैं ना मामा की लड़की है भाई, शादी सेट है हमारी, एकदम बेस्ट होने वाला है काम। अगर मामा की लड़की एकदम छोटी रहेगी या फिर मान लो अत्या का लड़का बहुत छोटा रहेगा तो शादी होगी ही नहीं ना, है कि नहीं? तो सेल्फ <laughs> मतलब हुआ ही नहीं ना, रिश्ता जुड़ा ही नहीं, है कि नहीं? मतलब ऐसे समझ लो कि जिस लड़की के साथ या जिस लड़के के साथ रिश्ता होने वाला था तो वो लड़की जो है बहुत छोटी है अथवा लड़का बहुत छोटा है, तो मैच होएगा नहीं, दूसरा ही ऑप्शन देखना पड़ेगा। तो सेम वैसे ही सीन यहाँ पर भी होता है। प्रोटैंड्री में क्या होता है भाई, लड़का बड़ा हो जाता है, मीन्स जो एंड्रोशियम है ये पहले ही मैच्योर हो जाता है, लेकिन गाइनोशियम तो है ही नहीं, तो फिर पोलन ग्रेन बाहर ही फेंकने पड़ेंगे ना, दूसरे तरफ जाना पड़ेगा भाई, है ना, ऑप्शन दूसरे ढूंढने पड़ेंगे, ठीक है। प्रोटो प्रोटोगाइनी में क्या होता है, उल्टा हो जाता है भाई, gynoecium mature first, gynoecium matures earlier, है ना, पहले गाइनोइशियम मैच्योर हो जाता है। इसके एग्जाम्पल्स दो कैसे याद रखने बच्चों, प्रोटैंड्री का सनफ्लावर, ठीक है, सनफ्लावर, सन प्रो प्रो आ, मतलब सन मेल को बोलते हैं ना, तो सनफ्लावर याद रखो। और उसके बाद में ग्लोर, ग्लोरीज, ग्लोरियोजा या फिर सिंपल, हाँ हाँ ग्लोरियोजा याद रखना है। क्या याद रखना है, देखो इसमें क्या याद रखना है, एग्जाम्पल सनफ्लावर, और इसका ना एग्जाम्पल क्या याद रखोगे, ग्लोरियोजा, ग्लोरियोजा, खा लो डोसा, <laughs> ग्लोरियोजा, ठीक है, याद रखना। अब नेक्स्ट है बच्चों प्री पोटेंसी। क्या है, प्री पोटेंसी। इसके बाद वाला कौन सा है हमारा, प्री पोटेंसी। अपन क्या करेंगे, पूरे अलग-अलग मार्कर से लिखेंगे ताकि आप लोग को क्या होगा, चीजें आइसोलेट हो जाएगी ठीक से। प्री पोटेंसी मतलब क्या होता है बच्चों, ठीक है, pollen grains of other flower germinate rapidly over stigma than own flower. मतलब बोलते हैं ना घर की मुर्गी दाल बराबर, तो जो बाहर के पोलन ग्रेन्स होंगे वो बहुत अच्छे से जर्मिनेट हो जाएंगे, मतलब आ, आएगा पोलन, पोलन ट्यूब तुरंत रिलीज, लेकिन घर का पोलन ग्रेन रहा तो भाग यहाँ से बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखना घर की मुर्गी दाल बराबर याद रखना। प्री पोटेंसी मतलब आ, बोलेंगे आ, pollen grain of other flower, pollen grain of other flower, other flower germinates faster, है ना, germinates, other flower germinates faster, ठीक है। इस वजह से क्या होता है, सेल्फ पॉलिनेशन नहीं होता है। आराम से याद रख लेना, एग्जाम्पल है एप्पल, एप्पल को याद रखना घर की मुर्गी दाल बराबर। उसके बाद बच्चों देखो नेक्स्ट है अपना हेटेरोस्टाइली। क्या है, हेटेरोस्टाइली। उसके बाद है हमारा हेटेरोस्टाइली, है ना। हेटेरोस्टाइली मतलब क्या होता है, ओके। हेटेरोस्टाइली में देखो आ, याद रखना कि सिंपल जो आ, ऐसा बोलेंगे इसको एक छोटे फ्रेज में तैयार करते हैं, पहले तो टेक्स्ट बुक का देख लेते हैं ठीक से। In some plants like primula, ठीक है, there are two और थ्री फॉर्म्स या फिर types of flower in which stigmas and anthers are placed at different levels. मतलब अगर फ्लावर में वेराइटीज होंगी, सिंपल अगर मैं बोलूं कैसे लिखेंगे इसको, वेराइटीज इन फ्लावर। अब वेराइटीज मतलब अलग अलग वेराइटीज मतलब सर अलग अलग फ्लावर्स होते हैं क्या? नहीं नहीं, फ्लावर्स वही होते हैं, बस इनके गैमेट्स अलग अलग होते हैं, ठीक है। गैमेट्स बोल रहा हूँ अपना, किसी फ्लावर में सिर्फ स्टिग्मा आएंगे तो अगली लेवल पे किसी फ्लावर पे सिर्फ एंथर आएंगे। अब एंथर एकदम निचली लेवल पे, स्टिग्मा एकदम ऊपर की लेवल पे, कैसे पोलन ग्रेन को रॉकेट लगा के तो ऊपर नहीं भेजेगा ना, तो ये इस वजह से सेल्फ पॉलिनेशन प्रिवेंट हो जाता है। तो सिंपल मैं बोलूंगा varieties in flowers, varieties in flowers Different flowers at different level, different flowers like stigma वाले, है ना, स्टिग्मा वाले, stigma and style, sorry stigma and style बोल रहा हूं मैं, stigma and anthers at different level, okay, different level, याद रखना ये, ठीक है। यहां तक तो आपको समझ में आ गया रहेगा शायद। इट इज, इसी को हेटेरोमॉर्फी कहा जाता है बच्चों। ये कुछ कुछ चीजें बहुत मायने रखती है और बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। हेटेरो आ, क्या बोलेंगे इसको, हेटेरोमॉर्फी। अब हरकोगैमी देखते हैं बच्चों, क्या देखते हैं, हरकोगैमी, हर को गैमी, ओके, हरकोगैमी क्या देखते हैं बच्चा, हरकोगैमी। हरकोगैमी क्या होता है बच्चों, ये एक बैरियर होता है। सिंपल क्या होगा, स्टिग्मा, एक मतलब ऐसे बोलेंगे ना दीवार बन जाएगी स्टिग्मा और अपने एंथर के बीच में, है ना, एक दीवार बन जाएगी, तो यहाँ का पोलन ग्रेन यहाँ नहीं जा सकेगा। है ये भैया दीवार टूटती क्यों नहीं है, टूटेगी कैसे, अंबुजा सीमेंट से जो बनी है। तो सिंपल बैरियर फॉर्मेशन होता है यहाँ पे। क्या होता है, बैरियर बिटवीन किसके बीच में, androecium and gynoecium, okay, barrier between androecium and gynoecium, andro and gyno लिख रहा हूं मैं, ठीक है। थोड़ा सा फास्ट ले रहे हैं हम लोग, तो स्पेलिंग पूरी लिखने में बहुत टाइम चले जाता है, तो याद रख लो एंड्रोइशियम एंड गाइनोइशियम, पूरा सुनते रहो, ठीक है। लेक्चर बहुत अच्छे से सुनो, बिल्कुल भी इसको क्या करो स्किप मत करो बच्चों, लगे तो स्पीड बढ़ा दो लेक्चर की, है ना, ये रिकॉर्डेड लेक्चर की आप क्या करो स्पीड बढ़ा दो। अगर लाइव लेक्चर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताओ बच्चों, ठीक है। अगर लाइव लेक्चर आपको वन शॉट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताओ, वन टू वन एकदम मस्त, एकदम आराम से हम क्या करेंगे, डिस्कशंस करेंगे इसके ऊपर, ठीक है। पोलन पिस्टल इंटरैक्शन हम पहले ही खत्म कर चुके हैं, पहले ही बता रहा हूं, पोलन पिस्टल इंटरैक्शन हम पहले ही खत्म कर चुके हैं। कहां पे, अपने डबल फर्टिलाइजेशन में मैंने बताया था सिनर्जिड्स वगैरह क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। अब देखते हैं हम लोग आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। डबल फर्टिलाइजेशन भी मैं बता बता चुका हूं। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन में कुछ नहीं है बच्चों, एक फ्लावर का पोलन ग्रेन क्या किया जाता है, दूसरे फ्लावर पे डस्ट किया जाता है, ठीक है। दूसरे फ्लावर मतलब एक फ्लावर का जो एंथर है उसको डस्ट करेंगे दूसरे फ्लावर के ऊपर, इस वजह से क्या होगा, पॉलिनेशन हो जाएगा और क्या होगा, नया वेराइटी तैयार हो जाएगा। यही होता है आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन। डबल फर्टिलाइजेशन हम लोग कवर कर चुके हैं। याद रखना फर्टिलाइजेशन जो है ये पोलन ट्यूब जो है, या फिर मैं बोलूंगा एंट्री ऑफ पोलन ट्यूब जो है, ये तीन टाइप्स की हो सकती है, तो ये एक लिखना जरूरी है हमको, ठीक है। Entry of एंट्री ऑफ पोलन, क्या बोलेंगे बच्चों? Pollen tube. किसकी एंट्री? पोलन ट्यूब की एंट्री। बच्चों तीन तरह से हो सकती है पोलन ट्यूब की एंट्री, तीन तरह से हो सकती है। कितनी तरह से हो सकती है भाई? तीन तरह से। एक तो होता है बच्चों पोरोगैमी। क्या होता है? पोरोगैमी। याद रखना, पोर मतलब गैप, और गैप कौन सा है? माइक्रोपाइल। तो जब भी माइक्रोपाइल से पोलन ट्यूब एंटर कर रही है तो उसको पोलर पोरोगैमी बोलेंगे। दूसरा है मेसोगैमी। मिडल में क्या होता है बच्चों? इंटीग्यूमेंट्स, है ना, मेसोगैमी। मतलब जब भी पोलन ट्यूब जो है, पोल, पोलन ट्यूब जो है अपने इंटीग्यूमेंट्स को बीच में से ही दया तोड़ दरवाजा करके बीच में ही घुस जा रही है, तो इसको बोलेंगे हम लोग मेसोगैमी। और लास्ट में होता है चलाजोगैमी। क्या? चलाजो, चला जाता हूं, है ना, चलाजोगैमी। इसको तो बताने की जरूरत नहीं है बच्चों, चलाजा से एंट्री करेगी पोलन ट्यूब, है ना। Entry of pollen tube from, ये कहां से एंटर कर रही है भाई? माइक्रोपाइल से। कहां से? सारा माइक्रोप्ली हो गया, माइक्रोपाइल। कहां से एंट्री हो रही है भाई पोलन ट्यूब की? माइक्रोपाइल से। मेसोगैमी में कहां से हो रही है? इंटीग्यूमेंट्स। आपके जो टेक्स्ट बुक्स है इसमें डायग्राम्स भी है बच्चों, ठीक है। डायग्राम्स देखो, पॉइंट नंबर है 1.12, ठीक है, फिगर नंबर 1.12 देख लो अच्छे से, आपको तीनों कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। और लास्ट में चलाजोगैमी में क्या है भाई? Entry of pollen tube from, नाम में ही है ना भैया, चलाजा। शेक्सपियर बाबा बोलते थे नाम में क्या रखा है, यहां पर बच्चों देखो सब नाम में ही रखा है, नाम से ही पूरी कॉन्सेप्ट समझ में आ जा रही है, ठीक है। अब देखो बच्चों, हमने देखा था, अब यहां पे क्या करते हैं हम लोग, सिग्निफिकेंस देखते हैं। किसका? Significance of fertilization, double fertilization mainly, क्योंकि एंजियोस्पर्म्स में डबल फर्टिलाइजेशन बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर बोलूंगा मैं। तो सिंपल क्या लिखते हैं यहाँ पे, importance of double fertilization, okay, fertilization, significance of double fertilization देखते हैं। तो सबसे पहला सिग्निफिकेंस बच्चों, ये यूनिक फीचर है, किसका? एंजियोस्पर्म्स का। यूनिक, ये एमसीक्यू है बच्चों, हाँ, याद रखना, यूनिक फीचर, लेकिन किसका ये भी याद रख लो, एंजियोस्पर्म्स का, ओके। जिम्नोस्पर्म्स में नहीं होगा, गांठ बांध लो इस चीज की, अपने दिमाग में सजोत के रख लो इस चीज को, ठीक है। डिप्लॉइड जाइगोट बनेगा बच्चों, क्या बनेगा? Diploid zygote develops into embryo which consequently developed into new plant, है ना। जाइगोट फॉर्म होगा, इन शॉर्ट क्या फॉर्म होगा? टू एन जाइगोट फॉर्म होगा, ठीक है। डिप्लॉइड जाइगोट फॉर्म्स, है ना, डिप्लॉइड जाइगोट फॉर्म होगा, और यही डिप्लॉइड जाइगोट किसमें कन्वर्ट होगा बच्चों? एम्ब्रियो में, और यही एम्ब्रियो किसमें कन्वर्ट होगा? हमारा न्यू प्लांट में, है ना। ये याद रखना है भाई। डिप्लॉइड जाइगोट जो बनेगा जो कि एम्ब्रियो में कन्वर्ट होगा। फिर बाद में याद रखो ट्रिप्लॉइड प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस तैयार होगा जो आगे चल के बनेगा एंडोस्पर्म में कन्वर्ट हो जाएगा भाई। और यही एंडोस्पर्म क्या क्या करेगा? नरिशमेंट करेगा। क्या करेगा ये? वापस एक बार रिपीट हो गया बच्चों, नरिशमेंट, है ना। ये नरिशमेंट करेगा, मतलब न्यू प्लांट को नरिशमेंट देने का काम करेगा जब तक वो प्लांट के पत्ते नहीं फूट जाते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं बोलूंगा पत्ते फूटना मतलब ब्लास्ट नहीं करेंगे, पत्ते निकल नहीं आते जब तक उस प्लांट के, तब तक ये नरिशमेंट प्रोवाइड करेगा, याद रखना। फिर बाद में क्या करेगा भाई? डिप्लॉइड लेवल वापस रिस्टोर करेगा, रिस्टोर्स रिस्टोर्स प्लॉइडी लेवल, मतलब जो हैप्लॉइड हैप्लॉइड चीजें थे ये वापस डिप्लॉइड में कन्वर्ट कर दे रहा है, ठीक है। Also helps to avoid polyembryony, avoid polyembryony, एक से ज्यादा एम्ब्रियो नहीं बनने देगा, है ना, याद रखना, एक से ज्यादा एम्ब्रियो नहीं बनने देगा जिसकी वजह से डिफेक्ट होने के खतरे हो सकते हैं। तो ये सब सिग्निफिकेंस है बच्चों, किसके? डबल फर्टिलाइजेशन के। किसके सिग्निफिकेंस है ये? डबल फर्टिलाइजेशन के। अब देखेंगे बच्चों एंडोस्पर्म और उसके अलग अलग टाइप्स, ठीक है। एंडोस्पर्म उसके टाइप्स और उसके एक एक एग्जाम्पल्स भी याद रखेंगे, ठीक है। एंडोस्पर्म उसके टाइप्स, फिर बाद में होता है हमारा सीड, सीड के बाद में सीड डेवलपमेंट होता है, फिर एपोमिक्सिस, पार्थेनोकार्पी, और हमारा चैप्टर डन हो जाएगा। फटाक से फटाक से लेते बच्चों, और और इतना देर हम लोग रुके और थोड़ा सा रुक जाएंगे, ठीक है। अब आप में से कितने लोग भाग गए मुझको ये भी नहीं पता <laughs> लेकिन फिर भी उम्मीद पे दुनिया कायम है दोस्तों। आ, अब देखते हैं अगले हाफ एन आवर में पूरा का पूरा ये चैप्टर डन होने वाला है, टेंशन मत लो। अब देखते हैं बच्चों क्या टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म्स, क्या देखते हैं? टाइप्स ऑफ एंडोस्पर्म, है ना बच्चों। तीन टाइप्स के होते हैं एंडोस्पर्म्स। कितने टाइप्स के? तीन। पहला ती, आ, तीन टाइप का कौन सा? पहला वाला न्यूक्लियर, है ना, कौन सा वाला? न्यूक्लियर। दूसरा वाला सेल्यूलर और तीसरा वाला हेलोबियल। कौन सा? हेलोबियल, है ना। तीन होते हैं भाई, helobial, nuclear and cellular. Okay, तो ये जैसे हमारे आदित्य भाई आ चुके हैं, चश्मा नया नया खरीदा, क्या बोलते हैं आदित्य भाई, कैसे लग रहा है नया चश्मा खरीद के? मस्त लग रहा है, बोले बहुत मस्त लग रहा है। देखो एकदम जबरदस्त हीरो जैसे दिख रहे हैं, पानी पी रहे हैं अभी तो, एकदम पानी ऐसा पी रहे हैं जैसे 90 पी रहे हैं, ठीक है। लेकिन <laughs> आगे हम लोग बिना किसी देरी के बढ़ते हुए क्या करेंगे, और जबरदस्त, हमारे जबरदस्त टेक्निकल इंसान है ये। लेकिन बच्चों यहाँ क्या करने वाले हम लोग, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म पहले देखने वाले। क्या देखने वाले हैं? न्यूक्लियर एंडोस्पर्म देखने वाले हैं, ठीक है। तो अब न्यूक्लियर एंडोस्पर्म जो है, याद रखना बच्चों, 161 मतलब 161 एंजियोस्पर्म फैमिलीज में पाया जाता है। किसमें? 161 एंजियोस्पर्म फैमिलीज। तो याद रखना 161 का आंकड़ा, स्पीसीज, स्पीसीज लिख देता हूं मैं डायरेक्टली, है ना, यही के यही सीख लेंगे भाई, टेंशन नहीं है। न्यूक्लियर एंडोस्पर्म में क्या होता है बच्चों, देखो एक एंडोस्पर्म है, ये ऐसा एंडोस्पर्म है, यहां क्या होता है, न्यूक्लियस डिवाइड हो जाता है बच्चों। क्या होता है, देखो न्यूक्लियस बहुत सारे न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है, मतलब जो नॉर्मल पेरेंट न्यूक्लियस है ये बहुत सारे छोटे छोटे न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है। अब यही न्यूक्लियस के सेल वॉल फॉर्मेशन हो जाती है, और इसी को मतलब पहले क्या हो रहा है, न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है और उसके बाद सेल वॉल फॉर्मेशन हो रही है, तो इसीलिए इसको न्यूक्लियर एंडोस्पर्म कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है बच्चों? न्यूक्लियर एंडोस्पर्म इसको कहा जाता है। फिर याद रखना बच्चों, यहां पे आ, इसका एग्जाम्पल एक याद रख लेना, जैसे वीट, सनफ्लावर एंड कोकोनट, तीन एग्जाम्पल कौन से याद रखोगे? एग्जाम्पल लिख देता हूं मैं यहां पे, वीट, सनफ्लावर एंड अपना कोकोनट, है ना, कोकोनट। ये तीन है अपने न्यूक्लियर एंडोस्पर्म्स के एग्जाम्पल। पहले क्या होगा, न्यूक्लियस डिवाइड होगा, उसके बाद क्या होगा, सेल वॉल फॉर्मेशन होगी, ठीक है, और एम्ब्रियो उसके अंदर धसा हुआ रहेगा, और एम्ब्रियो मस्त मजे लेते हुए न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करेगा एंडोस्पर्म से, ठीक है, ये आप लोग को याद रखना। अब जो कोकोनट है इसका एंडोस्पर्म लिक्विड होता है बच्चों, बहुत अच्छे से याद रखो ये चीज, ठीक है। लिक्विड होता है, वो मलाई वाला पार्ट नहीं होता है क्या, वो भी एक्चुअली उसका एंडोस्पर्म ही होता है, और उसके अंदर देखो छोटू सा बीज आता है बच्चों, ठीक है, वो होता है कोकोनट के प्लांट का पूरा का पूरा मेन बेबी प्लांट होता है, ठीक है, बहुत अच्छे से याद रखो। उसके बाद है सेलुलर एंडोस्पर्म, ठीक है, तो याद रखना यहां क्या होता है भाई, सिंपल से न्यूक्लियस डिवाइड होता है और साइमल्टेनियसली, ठीक है, न्यूक्लियस डिवाइड्स, न्यूक्लियस डिवाइड्स, है ना, एंड इमीडिएटली आईएमएम लिख देता हूं मैं सिर्फ, immediately cell wall forms. Immediately क्या हो रहा है, सेल वॉल बन रहा है। जैसे बाल्सम, पेटूनिया, एडोक्सा, एग्जाम्पल क्या है इसका, बाल्सम, बाल्सम, कंबाल, पेटूनिया, पेटूनिया, एडोक्सा, है ना, ये कुछ नाम याद रखने बच्चों आपको, बाल्सम, पेटूनिया, एडोक्सा। इनमें सेलुलर टाइप ऑफ एंडोस्पर्म होता है। इसमें टोटल बच्चों 72 फैमिलीज में ये एग्जिस्ट करता है। कितने? 72 फैमिलीज, याद रखना बच्चों, 72 फैमिलीज। पहला वाला, हाँ 161 स्पीशीज लिख दिए थे अपन ने, फैमिलीज होना चाहिए ये, ठीक है। अब याद रखना है आपको हेलोबियल एंडोस्पर्म, ठीक है, हेलोबियल एंडोस्पर्म। ये देखो अब ये सिर्फ किसके अंदर पाया जाएगा, ये आता है order Helobiales, halo B I A L E S, Helobiales में तुम लोग को ये, और हेलोबियल्स नाम के ऑर्डर में तुम लोग को देखना, देखने को मिलेगा, मोनोकॉट्स में देखने को ज्यादा मिलेगा, ठीक है, याद रखना है। स्मॉल, यहाँ पे दो अनइक्वल टाइप के सेल्स तैयार होते हैं, जैसे देखो ये ऐसा होता है, एक और ये दो, तो जो बड़ा वाला सेल्स होता है ना बच्चों, जो बड़ा वाला सेल होता है, ओके, इसको देखो स्मॉलर सेल, इसको हम बोलते हैं चलाजल सेल्स, और लार्जर वाले को बोलते हैं माइक्रोपाइलर सेल्स। क्या बोलते हैं? Chalazal cell and micropylar cells. Asphodelus example याद रखना है, क्या याद रखना है? एस्फोडेलस, ओके, ये एग्जाम्पल आप लोग को बहुत अच्छे से याद रखना है। तो लगभग चैप्टर के अंतिम पड़ाव पे पहुंचने के बाद बच्चों अब हम लोग देखने वाले हैं फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो, ठीक है, क्या देखने वाले बच्चों? फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो। तो फटाफट जाते हैं, क्या लिखते हैं यहां पे? Formation, formation of embryo, okay, formation of embryo. अब एम्ब्रियो जो है ना बच्चों, ठीक है, क्या होता है फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो? मतलब सिंपल याद रख लो, यहां पे हो रहा है एम्ब्रियो, एम्ब्रियोजेनेसिस। क्या हो रहा है बच्चों? एम्ब्रियोजेनेसिस। अब एम्ब्रियोजेनेसिस क्या होता है? सिंपल, जब भी जाइगोट जो है, क्या कह रहा हूं मैं, जब भी जाइगोट जो है ये कन्वर्ट हो रहा है किसके अंदर? एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जा रहा है या फिर डेवलप हो जा रहा है, ठीक है, इसी को हम बोलेंगे बच्चों एम्ब्रियोजेनेसिस, ठीक है। अब एम्ब्रियोजेनेसिस के दौरान याद रखना, सबसे पहले ये एम्ब्रियोजेनेसिस जो कॉन्सेप्ट है ये कहां होते रहती है, ये प्रोसेस चलती रहती है माइक्रोपाइल के तरफ, ठीक है, कहां चलते रहती है बच्चों? माइक्रोपाइल के तरफ, ठीक है। माइक्रोपाइल क्या होता है हमने ये भली भांति देखा है, ठीक है। अब सबसे पहले जो हमारा जाइगोट है, देखो हमारा प्यारा जाइगोट, ये दो अनइक्वल सेल्स में डिवाइड हो जाता है। जैसे देखो मैंने बताया ये दो अनइक्वल सेल्स हैं। ओके, तो एक सेल होता है हमारे माइक्रोपाइल के पास और एक सेल होता है हमारे चलाजल पॉइंट के तरफ, मतलब चलाजा के तरफ ये डायरेक्टेड होता है। और हमारा गजब की बात है, देखो अगर मैं बोलूंगा कि ये हमारा एम्ब्रियो सैक था, यहां पे पूरा फर्टिलाइजेशन हो गया, यहां पे पूरा हमारा एंडोस्पर्म बन गया, ठीक है। तो याद रखना हमेशा कि जो लार्जर सेल होता है, क्या कह रहा हूं मैं बच्चों, लार्जर सेल होता है, इसको सस्पेंसर इनिशियल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? सस्पेंसर इनिशियल। क्या बोलेंगे बच्चों? सस्पेंसर इनिशियल इसको कहेंगे। क्या कहेंगे? सस्पेंसर इनिशियल। ओके, अब ये जो सस्पेंसर इनिशियल होता है ना बच्चों, देखो मैं बता रहा हूं, अपने टेक्स्ट बुक में प्रॉब्लम क्या है पता है क्या? आ, उन्होंने उल्टा पलटा कर दिया है डायग्राम, ठीक है। क्या करा है? उल्टा पलटा करके रख दिया है, मतलब आ, जो मेन सिंपल छोटे वाले जो लार्जर सेल्स है उसको ऐसे उल्टा बता दिया है, मतलब अपने को क्या लगता है माइक्रोपाइल ऊपर के तरफ है, ठीक है। तो अपन ऐसे देखेंगे बच्चों, सस्पेंसर इनिशियल थोड़ा सा बड़ा सेल और उसके ऊपर है बच्चों देखो छोटा एम्ब्रियो वाला सेल। कौन सा सेल? एम्ब्रियो वाला सेल। ओके, अब ये एम्ब्रियो वाला सेल को हम बोलते हैं एम्ब्रियोनल इनिशियल। क्या बोलते हैं? एम्ब्रियोनल इनिशियल। ओके, और ये चलाजा के तरफ रहता है, ये छोटा होता है बच्चों। तो ये जो छोटा वाला कौन सा है बच्चों, देखो ये स्मॉलर है ना, स्मॉलर, फिर टुवर्ड्स चलाजा, टुवर्ड्स चलाजा, चलाजा, ये होता है बच्चों। इसका नाम क्या है? एम्ब्रियोनल। देखो एम्ब्री embryonal initial, okay, embryonal initial नाम होता है इसका, ठीक है। और ये जो बड़ा वाला है जो माइक्रोपाइल के पास है, देखो अगर बड़ा वाला यहां पे रहा और छोटा वाला यहां, तो ये बड़े वाले का काम होता है एंडोस्पर्म में अपने एम्ब्रियोनल सेल को क्या करना, धकेलना, ताकि उसको न्यूट्रिएंट वगैरह प्रॉपर तरीके से मिल सके, ठीक है। ये होता है बच्चों सस्पेंसर, है ना, सस्पेंसर इनिशियल। ओके, ये कौन सा सेल होता है? सस्पेंसर इनिशियल सेल होता है। इसके स्क्रीनशॉट्स वगैरह टाइम टू टाइम निकालते रहो बच्चों, मतलब जल्दी जल्दी आप लोग को बहुत सारी चीजें पता चल जाएगी। अब ये जो सस्पेंसर इनिशियल है ना बच्चों, इसका ट्रांसवर्स डिवीजन होता है। क्या होता है? और 6 से 10 सेल की एक श्रृंखला तैयार होती है। तो देखो कैसे सीन हो रहा है पूरा, ठीक है, धीरे धीरे सब देखेंगे हम लोग। तो ये हमारा सस्पेंसर इनिशियल है एक, फिर ऐसे क्या होता है, इसका ट्रांसवर्स डिवीजन होता है बच्चों, 1 2 3 4 5 6, 6 ही सेल बनाऊंगा मैं, ज्यादा नहीं बनाता हूं ताकि अपने को फटाफट आगे कॉन्सेप्ट करते आएंगे, दिख रहा है ना। और ये ऊपर बच्चों ये उसके एम्ब्रियो है, क्या है? एम्ब्रियो है बच्चों, ठीक है, ये है उसका एम्ब्रियो।
ऊपर। अब धीरे धीरे क्या होता है, ये देखो यहां पर ऐसे ये सस्पेंसर क्या कर रहा है, अपन टेक्स्ट बुक के हिसाब से अब डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। जैसे आप लोगों को मैं ये बताना चाहता था कि माइक्रोपाइल के पास अपना सस्पेंसर होता है और एम्ब्रियो जो है ऊपर की तरफ होता है बच्चों, ठीक है। मतलब ये क्या करेगा, उसको कहां ढकेलेगा, सिंपली कहां ढकेलेगा भाई, कहां ढकेलने वाला है ये, इसको एम्ब्रियो में एंडोस्पर्म में धकेलेगा। धकेलने का मतलब क्या, एंडोस्पर्म में इसको अगर ये धकेल रहा है ताकि उधर पे क्या हो जाए, उधर पे क्या हो जाए बच्चों, उसको न्यूट्रिशन मिले। किसको, एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन मिले, ठीक है। तो सस्पेंसर का अपने यही काम होता है। अब देखो यहां पर ये बढ़ गया ऐसे, ठीक है, ये यहां पे बढ़ता चला गया और इस वजह से बच्चों अब देखो आखिरी का जो ये जो सेल दिख रहा है आपको ये, ठीक है, ये क्या होता है, थोड़ा सा ऐसा सूज जाता है। क्या होता है, थोड़ा सा ऐसे सूज जाता है। सूजने के बाद इसको हॉस्टोरियम कहते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं, हॉस्टोरियम। क्या कहेंगे बच्चों इसको, हॉस्टोरियम। ओके, सूजने के बाद ये क्या हो जाता है, हॉस्टोरियम में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो सस्पेंसर इनिशियल का सबसे पहला सेल है जो माइक्रोपाइल के पास एकदम आता है, वो क्या हो जाता है, सूज जाता है। और सूजने के बाद में क्या होता है बच्चा, सिंपल सी बात बताओ, सूजने के बाद में क्या होता है, इसको हम हॉस्टोरियम में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो सबसे छोटा सेल है यहां पे, उसको हम बोलते हैं हाइपोफाइसिस। क्या बोलते हैं बच्चों, हाइपोफाइसिस, ठीक है, याद रखना। अब धीरे धीरे हमारा जो ऊपर एम्ब्रियोनल सेल है, मैं ई लिख देता हूं उसको यहां पे, एम्ब्रियोनल सेल है, इसमें भी डिवाइड डिविजन्स होना स्टार्ट हो जाते हैं। और क्या होता है बच्चों, वर्टिकल डिविजन्स होने की वजह से यहां पे एक हार्ट शेप स्ट्रक्चर फॉर्म होता है। क्या होता है, देखो पहले मैं बना देता हूं ऐसे, देखो ये हमारा हॉस्टेरियम, हॉस्टोरियम सॉरी, और ये हमारा सस्पेंसर इनिशियल, सबके न्यूक्लियस नहीं बनाऊंगा मैं। अब क्या हो रहा है बच्चों, देखो ये इस तरीके से ये ऐसे ट्रांसवर्सली डिवाइड होने के बाद ये ऐसे ऑक्टेंट बना देता है पहले तो, और ऑक्टेंट बनाने के बाद इसी का कन्वर्जन हो जाता है बच्चों ऐसे हार्ट शेप स्ट्रक्चर में। देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ बना लेंगे, चलो ठीक है, आठ छह से दस ही होते हैं वैसे, हमने देखा था। और ये देखो बच्चों ऐसे हार्ट शेप ऐसे ये एम्ब्रियो बनता है, दिख रहा है, हार्ट शेप हो जाता है एम्ब्रियो का शेप। अब ये जो हार्ट शेप है ना बच्चों, ये क्या होते हैं, ये हमारे कॉटिलिडॉन्स होते हैं। क्या होते हैं, कॉटिलेडॉन्स, कॉटिलेडॉन्स होते हैं, ठीक है। अब ये कॉटिलेडॉन और डिवाइड होगा और एक ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा जो हॉर्सशू शेप्ड होता है। कैसा शेप्ड होता है बच्चों, ये हॉर्सशू शेप होता है। इसका शेप कैसे होता है, हॉर्सशू शेप, मतलब ऐसा समझ लो ये ऐसे कोई एक स्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा इसके बाद, दिख रहा है ना, ये इस तरीके का एक ऐसे स्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा, ओके, और ये है हमारा एक डाइकॉट सीड। और ये वाला जो पार्ट होता है ना बच्चों, ये दोनों कॉटिलेडॉन्स होते हैं। क्या होते हैं? दोनों के दोनों कॉटिलेडॉन्स होते हैं। ये आप लोग को अच्छे से याद रखना पड़ेगा, ठीक है, बहुत अच्छे से याद करो बच्चों। और एक बात याद रखो, इसी से रेडिकल, प्लूमूल, ये चीजें अराइज होती है। अब इसमें क्या है पता है क्या, एक चीज है, जैसे हम बोलेंगे जैसे जैसे ऑक्टेंट बनता है, जो ऑक्टेंट के दो टीयर्स बनते हैं बच्चों, एक Lower टीयर बनता है और उसके ऊपर एक अपर टीयर बनता है। तो जो Lower टीयर है ना बच्चों, ये हाइपोकोटाइल को राइज देता है। किसको? हाइपोकोटाइल फॉर्म करेगा, और साथ ही साथ इसकी वजह से रेडिकल भी फॉर्म होगा। क्या फॉर्म होगा? रेडिकल फॉर्म होगा। अब सर रेडिकल मींस क्या होता है भाई? रेडिकल ये वो पार्ट होता है प्लांट का जहां से रूट्स अराइज होते हैं। R for radicle, R for roots. और प्लूमुल ये वो पार्ट होता है जहां से शूट्स अराइज होते हैं। पीएस खेले हो ना प्ले स्टेशन, तो पीएस याद रख लो, plumule gives rise to shoot. Radicle से आरआर याद रख लो, radicle gives rise to root. Okay, बहुत अच्छे से याद रखना है। तो जो Lower टीयर है ना बच्चों, याद रखो, Lower टीयर ऑफ ऑक्टेंट। अब ये ऑक्टेंट किस चीज का है? अरे कुछ नहीं, जो अपना जो एम्ब्रियोनल इनिशियल था ना, इसका ट्रांसफर, सॉरी इसका वर्टिकल डिवीजन हुआ। वर्टिकल डिवीजन होने की वजह से देखो, दो का एक से दो सेल तैयार होते हैं, दो से चार, चार से आठ सेल। तो आठ सेल की जो स्टेज होती है ना मेरे बच्चों, उसको बोला जाता है ऑक्टेंट। ओके, अब ये ऑक्टेंट कैसे बन रहा है? देखो नीचे ऐसे चार सेल होंगे <coughs> और ऊपर की तरफ भी ऐसे चार सेल होंगे। तो ये जो Lower सेल है, दिख रहा है ना, ये Lower टीयर और ये है अपर टीयर। तो Lower टीयर से क्या बन रहा है मेरे बच्चों? रेडिकल, रेडिकल एंड हमारा देखो क्या क्या चीजें बन रही है, रेडिकल एंड हाइपोकोटाइल। क्या बन रहा है? हाइपोकोटाइल। क्या बन रहा है? हाइपोकोट, हाइपोटोटाइल हो गया वो, एक मिनट, हाइपोकोटाइल, ठीक है, रेडिकल एंड हाइपोकोटाइल। और जो दूसरा वाला है, जो Lower टी, अपर टीयर है, ठीक है, यहां लिख देता हूं अपर टीयर, अपर टीयर, ठीक है, ये क्या बना रहा है? यहां पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गया था, ठीक है, अपर टीयर ये क्या बना रहा है? सिंपल याद रखना, ये बनाएगा कॉटिलिडॉन्स, कॉटिलेडॉन्स, और कॉटिलेडॉन्स के साथ ये क्या बनाएगा बच्चों? प्लूमूल। क्या बनाएगा? प्लूमूल, है ना, प्लूमूल बनाएगा, याद रखना, ठीक है। अब रेडिकल से अराइज होंगे बच्चों रूट्स, है ना, और प्लूमूल से अराइज होंगे बच्चों शूट्स। ये छोटी छोटी चीजें आप लोग को बहुत अच्छे से याद रखनी पड़ेगी बच्चों, क्योंकि यही चीजें हैं जो आप लोग को क्या करेंगे, एग्जाम में मार्क्स दिलाने के लिए काम आएंगे। और वैसे भी अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज आने वाली है, ठीक है, और उसमें हर कम से कम 10 क्वेश्चंस अपन डिस्कस करेंगे और 10 क्वेश्चंस के आंसर्स कैसे लिखने हैं इसके ऊपर हम लोग ज्यादा फोकस करने वाले बच्चों। टेंशन नहीं लेना है, एग्जाम के पहले आपके बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके भी हो जाएंगे बच्चों, अच्छे से ध्यान रखो। और वो भी पूरे पीवाईक्यूज प्रैक्टिस होंगे, हर चैप्टर के कम से कम 15 से 20 पीवाईक्यूज हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे, ऐसे ही वन ऑन वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब ये बात याद रखनी है कि भाई ऐसा पूरा तैयार होने के बाद हमारा एक सीड तैयार हो जाता है, ठीक है। अब सीड में याद रखना जो मोनोकॉट होता है ना बच्चों, मोनोकॉट, मोनोकॉट और डाइकॉट का लगभग सेम होता है सब, ठीक है, लगभग सेम होता है, बस वहां पे एक हार्ट शेप एम्ब्रियो तैयार होता है, यहां पर नहीं होता है। बिकॉज हार्ट शेप देखो, जो ऐसा हार्ट शेप होता है ना ये इस तरीके से, तो इससे एक कोटिलिडॉन बनता है और इससे एक कोटिलिडॉन बनता है। लेकिन हमारे मोनोकॉट में क्या होता है, ऐसा राउंड स्फीयरिकल शेप ही हो जाता है ये, क्योंकि इसको दो कॉटिलिडॉन बनाने ही नहीं है ना, तो एक ही कॉटिलिडॉन बनाना है। तो याद रखना मोनोकॉट में जो कॉटिलिडॉन होता है वो शील्ड शेप का होता है। ये एमसीक्यू पॉइंट है बच्चों, शील्ड शेप्ड। कैसे शेप का होता है? शील्ड शेप, इसी को बोलते हैं हम लोग स्कूटेलम। क्या बोलते हैं बच्चा? स्कूटेलम। और इस स्कूटेलम की जो कवरिंग होती है, क्या कहते हैं इसको? देखो अभी देखो दस आ, ये स्कूटेलम इसको कहा जाता है। और उसके बाद एक प्रोटेक्टिव शीथ होती है बच्चों इनके ऊपर, जिसको हम कहते हैं सिलोप्टाइल। क्या कहते हैं? सिलोप्टाइल। और ये जो सिलोप्टाइल है ये प्लूमूल को कवर करती है। किसको कवर करती है? प्लूमूल को कवर करती है। और जो सिलोराइजा होता है ना बच्चों, सिलोराइजा ये रेडिकल को कवर करता है। तो राइजा से रूट याद रखो और रूट से याद रखो कवरिंग ऑफ किसकी? कवरिंग ऑफ हमारे रेडिकल की, ठीक है। और सीलोराइजा, राइजा से रूट, रूट से रेडिकल। और जो अपना सीलोप्टाइल है, सीलोप, पी याद रखो, पी फॉर प्लूमूल, प्लूमूल से आएगा शूट, अच्छे से याद रखना, ठीक है। और ये मोस्टली बच्चों किसमें? ग्रासेस में दिखाई देगा तुमको। कहां दिखाई देगा? ग्रासेस, जो भी हमारे वीट वगैरह है ये सब ग्रासेस के टाइप से बच्चों, ठीक है। अच्छे से याद रखो। होप सो तुम लोग को सीड का समझ गया होगा, फिर भी एक बार अपन क्या करेंगे, वापस देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारा क्या है बच्चों, ये जाइगोट, ओके। देखो जाइगोट ये डाइकॉट्स में चल रहा है बच्चों, ठीक है। कहां चल रहा है ये? जाइगोट में, ये डाइकॉट्स में, सॉरी जाइगोट। जाइगोट का क्या होता है बच्चों? माइटोसिस। अब माइटोसिस हो रहा है, अब इसके आगे कोई मियोसिस नहीं होने वाला, ठीक है। तो माइटोसिस होने की वजह से कितने सेल तैयार हो रहे हैं भाई? ये दो अनइक्वल सेल्स तैयार हो जा रहे हैं। कितने सेल्स तैयार हो रहे हैं? दो अनइक्वल सेल्स, ठीक है। अब ये ऊपर वाले को क्या बोलेंगे?
Embryonal initial, okay, embryonal initial. और नीचे वाले को क्या बोलेंगे? हमारा सस्पेंसर, सस्पेंसर सेल्स, ठीक है, सस्पेंसर सेल्स इसको कहा जाएगा, या फिर सस्पेंसर इनिशियल, एम्ब्रियोनल इनिशियल। अब सस्पेंसर सेल्स का देखो, इसका क्या होगा, इस सेल का क्या होगा, अभी अगला स्टेज, अगला स्टेज इधर पे ले लेते, चलो अगला स्टेज में क्या हो रहा है बच्चों, ये सस्पेंसर सेल्स के अभी ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे। क्या होंगे? ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे, मतलब एक के ऊपर एक ऐसे माले वाली बिल्डिंग तैयार हो जाएगी बच्चों। और टोटल ये 6 से 10 सेल होंगे, ठीक है। मैं सिर्फ 6 ड्रॉ कर रहा हूं, आप 10 भी ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। और ऊपर वाला है हमारा, इसको अलग रंग से बता देते हैं बच्चों, चलो ग्रीन कलर से दिखाते हैं, क्योंकि हमारा ये एम्ब्रियो है ना, तो इसको थोड़ा सा ऐसा अलग दिख कर आना चाहिए, हाईलाइट कर देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा बच्चों, ऊपर वाले का क्या होगा, डिवीजन होगा, सिंपल याद रखना है। अच्छा, ये जो बड़ा वाला से, ये जो सबसे पहला सेल है ना जो माइक्रोपाइल के पास आता है, ये बात भी याद रखो कि ये कहां आता है बच्चों, माइक्रोपाइल के पास, ठीक है, माइक्रोपाइल के पास, ओके। और ये वाला आता है बच्चों हमारा चलाजा के पास, ठीक है। एक और चीज याद रखना है, सस्पेंसर कैसा होता है भाई, ये लार्ज होता है। एम्ब्रियो कैसा होता है भाई, स्मॉल होता है, ओके। ये चीजें याद रखनी है बच्चों, आप लोग ने बहुत अच्छे से याद रखनी है। उसके बाद मैं बोलूंगा ये बड़ा हो जाता है थोड़ा सेल ऐसा, ठीक है, ये सेल बड़ा हो गया, ये अपने वैसे के वैसे ही है, एक दो तीन चार पांच छह, छह ही बना रहे हैं। और ये ग्रीन कलर से क्या हो रहा है, अब देखो यहां पे क्या तैयार हो गया बच्चों, एक ऑक्टेंट तैयार हो गया। देखो एक दो तीन चार, ये कितने सेल्स है टोटल, ये चार है, और पीछे से भी है बच्चों कुछ सेल्स ऐसे, ओके। ये ऐसे मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं, पीछे दो तीन सेल समझ लो, ठीक है। अब अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है, पीछे एक आधा सेल समझ लेंगे। अब इसी सेल का क्या होता है बच्चों, ये हार्ट शेप में कन्वर्ट हो जाता है। किसमें कन्वर्ट होता है, हार्ट शेप के इसमें कन्वर्ट हो जाता है, मतलब हार्ट शेप इसका आ जाएगा एक, ओके। तो मैं उसको नहीं बताऊंगा, सिंपल ऐसे दिखा दूंगा। यहां पे देखो ये हमारा हॉस्टोरियम, ये हमारे दस सेल्स, छह ही बना रहा हूं मैं यहाँ पे। और ये जो है हमारा, ये क्या हो जाएगा, देखो ये ऐसे हार्ट शेप का एम्ब्रियो हो गया तैयार, है कि नहीं, हार्ट शेप का एम्ब्रियो तैयार हो गया। अब इसके बाद क्या होता है, यही हार्ट शेप का जो एम्ब्रियो है आगे चल के हॉर्सशू शेप में कन्वर्ट हो जाता है बच्चों, कुछ ऐस इस तरह दिख रहा है ना, ये एक, ये दो और ये ऐसा दिख रहा है, ये ऐसे पूरा का पूरा हमारा एम्ब्रियो तैयार हो जाता है। और फिर यही एम्ब्रियो आगे चल के सीड में कन्वर्ट हो जाता है। देखो ये हमारे सस्पेंसर सेल यहां पे है, ये बीच में कहीं, ठीक है, ये यहां पे, ये फिर रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाते हैं बच्चों, और लास्ट में हमारा ये ऐसे सीड तैयार हो जाता है। ठीक है, याद रखना है आपने, ये पूरी प्रोसेस इस तरह होती है। अब देखते हैं सीड फॉर्मेशन। ठीक है, सीड एंड फ्रूट डेवलपमेंट। तो मैं यहां पे सीधा लिख देता हूं सीड। ओके, याद रखो बच्चों, सीड वो पार्ट होता है जो प्लांट प्रोपोगेशन के लिए इस्तेमाल करता है, मतलब उसकी पीढ़ी आगे बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है सीड का। अब याद रखना, ये सीड दो टाइप के होते हैं, एक तो अल्बुमिनस, अल्बुमिनस है ना, अल्बुमिनस सीड, और एक होता है एक्स अल्बुमिनस। क्या? एक्स अल्बुमिनस। एक होता है अल्ब्यूमिनस सीड और दूसरा होता है एक्स अल्ब्यूमिनस सीड। अब ये जो एक्स अल्बुमिनस सीड है, इसमें एंडोस्पर्म जो होता है ना बच्चों, एंडोस्पर्म रिटेन होता है। रिटेन मतलब वहां पे मौजूद होता है। लेकिन एक्स अल्बुमिनस सीड में क्या होता है भाई, एंडोस्पर्म जो है ये यूज हो जाता है, टोटली एम्ब्रियो इसको यूज कर लेता है। एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म टोटली या फिर कंप्लीटली यूज्ड। ओके, यहां पे रिटेन करता है, यहां पे यूज हो जाता है। ये बात आप लोग ने याद रखनी। एग्जाम्पल इसका क्या याद रखोगे, कैस्टर, कैस्टर, फिर कोकोनट याद रख लो भाई, क्या कोकोनट वैसे भी दिखता है, एम, एम, उसका तो एंडोस्पर्म दिखकर भी आता है। और ये इसका क्या याद रखोगे अपना, पीज और बीन्स, इसके दो एग्जाम्पल याद रखो, पीज बीन्स, है ना, याद रखना है आप लोग ने। अब सीड के ऊपर क्या होती है बच्चों, देखो सीड के ऊपर होती है हार्ड कवरिंग, है ना, हार्ड कवरिंग। हार्ड कवरिंग को क्या बोला जाता है बच्चों, ये मैं पिछले भी थोड़ी देर पहले ही जिसमें सिखा चुका हूं, इसको कहा जाता है टेस्टा। ओके, टेस्टा कहा जाता है। और ये क्या करता है, सीड को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। क्या करने का काम करता है भाई, सीड को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। अब जो एंजियोस्पर्म्स होते हैं ना बच्चों, इसके अंदर जो सीड है ये किसमें होता है, enclosed in fruit, enclosed, enclosed in fruit. और फ्रूट से अच्छा मैं बोलता हूं पेरिकार्प। क्या होता है, पेरिकार्प में ये एनक्लोज्ड होता है। और ये पेरिकार्प किससे बनता है बच्चों, ओवरी वॉल से। किससे, ओवरी की वॉल से बनता है। याद रखना ये भी चीज है, बहुत शॉर्ट में समझा रहा हूं, फटाफट समझा रहा हूं कि फ्रूट कहां से आता है, है ना। तो ओवरी क्या होती है, स्वेल होना स्टार्ट हो जाती है। क्या होती है, ऐसे स्वेल होना चालू हो जाती है। और इसी की वॉल को हम लोग कहते हैं भाई पेरिकार्प कहते हैं। क्या कहते हैं? पेरिकार्प, जो खाते हैं ना हम एकदम जबरदस्त, जैसे मैंगो वगैरह का जो पेरिकार्प है ये बहुत फ्लैशी होता है। कैसा होता है बच्चों? फ्लैशी होता है। मैंगो वगैरह जितने भी है इनके पेरिकार्प्स क्या होते हैं? फ्लैशी होते हैं, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट फटाक से निकाल लो बच्चों। अब लगभग देखो बच्चों हम लोग बहुत हद तक आगे बढ़ चुके हैं और हमारा इन इन शॉर्ट में बोलूं तो हमारा पूरा का पूरा चैप्टर अब खत्म होने पे है, ठीक है। तो हम अब आगे बढ़ते हैं कि भाई हमारा जो फ्रूट फॉर्मेशन है इसका क्या फायदा है, ठीक है, क्या फायदा है। आरआरआर सीरीज को अभी मैंने थोड़ा सा रुक, रुका कर रखा है बच्चों, क्योंकि one shot series के चलते मेरे को टाइम नहीं मिल पा रहा है उतना, ठीक है। लेकिन आरआरआर सीरीज आपको बहुत काम आने वाली है just before your exams. Exams आने से पहले मैं आप लोग को आज आह्वान करता हूं कि अपनी आरआरआर सीरीज को भर भर के सपोर्ट देना जब एग्जाम्स आएंगे, ठीक है। तो आगे आएंगे बच्चों सिग्निफिकेंस, किस चीज का? इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस ऑफ सीड। क्या देखते हैं? इंपॉर्टेंस ऑफ सीड। सीड की जरूरत क्या है? जरूरत है, जरूरत है, जरूरत है। क्यों? सीड की जरूरत क्या है और सीड की जरूरत क्यों है, ठीक है। और सबसे पहले उसमें फ्रूट की भी क्या जरूरत है, यह भी इंपॉर्टेंट है। सीड्स एंड फ्रूट भी देखना पड़ेगा ना। Importance of seeds and fruit, importance of seed and fruits. तो देखो सबसे पहले फ्रूट्स क्या करते हैं बच्चों? Simple, fruit provide nourishment to seeds, okay. Nourishment, fruits equals to क्या डालूंगा मैं यहां पे? Nourishment, okay. Fruit provides nourishment to seed. आप ही बताओ सीड का काम क्या है? हेल्प्स इन क्या? It helps plants to propagate, okay, it helps plants to propagate. Plus fruit की एक और चीज बता देता हूं पहले मैं। फ्रूट क्या करता है? प्रोटेक्शन करता है। किसकी? Protection of seeds, okay, protection of seeds. उसके बाद में सीड, ठीक है, प्लांट का क्या है? प्रोपोगेटिंग पार्ट है ये, ठीक है, प्रोपोगेट या फिर प्रोपोगेशन। फिर स्पीशीज एग्जिस्टेंस, स्पीशीज को सर्वाइव करवाने का काम इसका किसका है? सीड्स का ही है बच्चों। अगर सीड्स ना होते तो प्लांट्स भी ना होते, और अगर प्लांट्स ना होते तो हम ना होते, ठीक है। तो ये कुछ इनके सिग्निफिकेंसेस है बच्चों, बहुत अच्छे से याद रख लेना है। Seed serves as important propagating organ, जैसे मैंने लिखा प्रोपोगेटिंग, प्रोपोगेशन में यूज होता है और स्पीशीज को एग्जिस्ट करने में हेल्प करता है। इसके बाद देखो बच्चों डॉर्मेंसी, क्या बोलेंगे हम लोग? डॉर्मेंसी। डॉर्मेंसी तो हम जानते हैं क्या होता है। देखो बच्चों ये होता है द पीरियड, कौन सा? द पीरियड, ऐसा दौर, the period in which, in which seed ceases itself. Seed cease क्या कर, क्या कर रहा है? Ceases, cease itself, seeds itself, cease itself from germinating, from germinating, germinating. Seed germination से सीड क्या करता है? खुद को रोक लेता है। अब ये खुद को क्यों रोकता है भाई? बिकॉज ऑफ, देखो किसकी वजह से? बिकॉज ऑफ एडवर्स कंडीशन। किसकी वजह से? एडवर्स कंडीशन। ओके, किसकी वजह से रोक रहा है खुद को? एडवर्स कंडीशन से। एडवर्स कंडीशन के वजह से सीड क्या कर रहा है? खुद को जर्मिनेट नहीं होने दे रहा है, और ये एकदम सब बंद कर देता है अपना शटडाउन प्रोसेस। और जब भी अच्छे दिन आएंगे तो ये वापस क्या होगा बच्चों? अंकुरित हो जाएगा। तो ये याद रखना है, डॉर्मेंसी मतलब ये स्ट्रक्चरल फिजियोलॉजिकल एडेप्टिव मैकेनिज्म है। क्या है? इट इज अ मैकेनिज्म। और इस वजह से, किस वजह से, क्या, मतलब इस वजह से सीड को क्या हेल्प कर मिलती है? सर्वाइवल। क्या सीड क्या कर सकता है? सर्वाइव कर सकता है, ठीक है, ठीक है। अब सीड अगर सर्वाइव करेगा तो प्लांट मरेगा नहीं, ठीक है। अब देखते हैं बच्चों एपोमिक्सिस। क्या देखते हैं? एपोमिक्सिस। अब हमारा चैप्टर का एकदम अंतिम दौर चल रहा है बच्चों, ठीक है। तो याद रखना एपो, एपोमिक्सिस, एपोमिक्सिस बच्चों ये बहुत मतलब कॉम्प्लिकेटेड चीज लगती है पूरे के पूरे टेक्स्ट बुक में और दिमाग हिला देती है फालतू में। तो याद रखना जब भी एम्ब्रियो बनेगा, एपो मतलब इसमें कोई फर्टिलाइजेशन नहीं होने वाला, एपो, ठीक है, एपो का याद रखना। जब भी एम्ब्रियो बनेगा असेक्सुअल मेथड्स के थ्रू, क्या बोल रहा हूं मैं? असेक्सुअल मेथड्स के थ्रू, ठीक है, कोई गैमेट फॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, इसी को हम कहेंगे एपोमिक्सिस, ठीक है। फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो, देखो सिंपल क्या आएगा, फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो, देखो यहां लिख देते हैं हम लोग फॉर्मेशन ऑफ एम्ब्रियो है ना, एम्ब्रियो या एम्ब्रियोज, क्या कह रहा हूं मैं, एम्ब्रियो या एम्ब्रियोज, ठीक है, बाय असेक्सुअल मींस, ठीक है, asexual means, by asexual means, ठीक है, विदाउट गैमेट्स। नेक्स्ट पॉइंट क्या याद रखोगे, विदाउट गैमेट्स, है ना, विदाउट गैमेट्स। इसी को कहेंगे बच्चों हम लोग क्या कहेंगे, इसी को कहते हैं हम लोग एपोमिक्सिस। अब अगर यहां पे देखो, यहां पे एपोगैमी आ जाता है एक एपोगैमी, और एक आ जाता है एपोस्पोरी, एपोस्पोरी। अब याद रखना गैमी मतलब गैमेट्स होता है बच्चों, और स्पोरी मतलब स्पोर्स होता है, ठीक है। गैमी मतलब गैमेट्स, स्पोरी मतलब स्पोर्स। गैमेट्स हमेशा हैप्लॉइड होते हैं, याद रख लेना ये बात, गैमेट्स कभी डिप्लॉइड नहीं होते हैं, और स्पोर्स हमेशा डिप्लॉइड होते हैं, ये भी ध्यान रख लेना बात। तो जब भी एम्ब्रियो गैमेट्स से बन रहा है, क्या कह रहा हूं मैं, एम्ब्रियो गैमेट्स से बन रहा है, इसी को कहा जाएगा बच्चा, क्या कहा जाएगा, apogamy. Formation of embryo by gametes without fertilization. क्या, बाय गैमेट्स विदाउट फर्टिलाइजेशन, ठीक है। Formation of embryo, formation of embryo, क्या कह रहा हूं मैं, formation of embryo from gametes. लेकिन गैमेट्स, गैमेट्स मतलब एग्स वगैरह बोल सकते हो, हैप्लॉइड सेल बोल सकते हो, या फिर formation of embryo by gametophytic organ भी बोल सकते हो, ठीक है। Formation of embryo by haploid cell भी लिख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं बच्चों, हैप्लॉइड सेल लिख सकते हैं। Formation of embryo from haploid cells of gametophyte, ठीक है, हैप्लॉइड सेल्स ऑफ गैमेटोफाइट, है कि नहीं। जब भी गैमेट या गैमेटोफाइटिक ऑर्गन के मदद से एम्ब्रियो बन रहा है, लेकिन क्या विदाउट फर्टिलाइजेशन लिखना मत भूलो, विदाउट फर्टिलाइजेशन है ना, without any sort of fertilization, इसको बोलेंगे एपोगैमी। और एपोस्पोरी मतलब क्या हो जाता है भाई, स्पोर की मदद से, बाय मेगास्पोर, ठीक है, मेगास्पोर की मदद, मेगास्पोरोफाइट की मदद से, ठीक है। याद रखना जब भी एम्ब्रियो बनेगा, क्या बनेगा बच्चों, डिप्लॉइड एम्ब्रियो बनेगा डिप्लॉइड स्पोरोफाइट सेल से, किससे, मेगास्पोरोफाइट सेल से, मेगा बोलो माइक्रो बोलो, एक मिनट, हाँ, जब भी डिप्लॉइड स्पोरोफाइट सेल की मदद से, डिप्लॉइड स्पोरोफाइट सेल, ठीक है, स्पोरोफाइट सेल की मदद से पूरा का पूरा, जैसे आर्किस्पोरियल सेल्स हो गए, ठीक है, या फिर न्यूसेलस के सेल्स हो गए, ओव्यूल में जो न्यूसेलस होता है ना बच्चों, ये डिप्लॉइड होता है। आर्किस्पोरियल सेल ये वो सेल्स होते हैं जो पूरे ओव्यूल का कोई भी हिस्सा बनाएगा, जैसे इंटीग्यूमेंट्स बनाएगा, एंटीपोडल सेल्स बनाएगा, ये ये पूरा का पूरा स्पोरोफाइटिक सेल या आर्किपोरियल सेल होता है, आर्चिस्पोरियल सेल्स। तो जब भी इनसे बन रहा है तो इसको ही कहेंगे बच्चों एपोस्पोरी। अब एक और चीज याद रखो कि ये जो एपोगैमी है, ये अब एपोमिक्सिस है जो, सॉरी, वो कितने टाइप्स का है, ठीक है। तो अब देखते हैं एपोमिक्सिस के टाइप्स। एपोमिक्सिस, अब ये एपोमिक्सिस के बच्चों लगभग तीन टाइप्स है, ओके। एपोमिक्सिस के तीन टाइप्स है। तो सबसे पहला टाइप है हमारा रिकरेंट एपोमिक्सिस। क्या? रिकरेंट, रिकरेंट एपोमिक्सिस, ठीक है। एक है रिकरेंट एपोमिक्सिस, दूसरा है non recurrent apomixis, non recurrent apomixis, okay, non recurrent apomixis. और तीसरा है बच्चों adventive, adventive, adventive polyembryony, okay, polyembryony, embryony, embryony बोलो या एम्ब्रियोनी बोलो, तो ठीक है। रिकरेंट देखो क्या होता है, इन दिस टाइप, पूरा टेक्स्ट बुक का ठीक है, ठीक है, अच्छे से देख लो। In this type embryo sac generally rise either from archesporial cells और from some other parts of the nucellus, simply diploid cell से जनरेट होने वाला है, ठीक है। किसके मदद से जनरेट होने वाला है बच्चों? डिप्लॉइड सेल, ठीक है। एम्ब्रियो, एम्ब्रियो जनरेट्स, ठीक है, जनरेट्स, एम्ब्रियो जनरेट्स किस किस के मदद से हो सकता है बच्चों? एक तो आर्किस्पोरियल सेल्स, आर्किस्पोरियल सेल्स पहले से मौजूद, रिकरेंट इसलिए किसको बोल रहे हैं, पहले से मौजूद, या फिर न्यूसेलस। और अभी मैंने जस्ट बताया तुम लोग को कि न्यूसेल, न्यूसेलस और आर्किस्पोरियल सेल्स क्या होते हैं। एक एग्जाम्पल याद रखना है बच्चों, टैक्स अच्छे से याद रखना है, ताराक्सैकम। क्या? टाराक्सैकम, अच्छे से याद रखो, एग्जाम्पल इसका है टारा ठीक है। नॉन रिकरेंट में क्या होता है, in this type megaspore mother cell undergoes usual meiotic division, मतलब एमएमसी का क्या होने वाला है, मियोटिक डिवीजन होने वाला है और हैप्लॉइड एम्ब्रियो सैक बनेगा। और इसी हैप्लॉइड एम्ब्रियो सैक से जब एम्ब्रियो बन जाएगा विदाउट फर्टिलाइजेशन, इसको नॉन रिकरेंट बोलेंगे। सिंपल यहां पे क्या यूज है बच्चों वर्ड, अभी जस्ट मैंने एपोगैमी एपोस्पोरी बताया था ना, वैसे ही कुछ यहां याद रखना, हैप्लॉइड सेल रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, एम्ब्रियो के लिए, ठीक है। नो फर्टिलाइजेशन याद रखो, क्योंकि फर्टिलाइजेशन हो गया तो ये हो जाएगा हमारा सादा वाला रिप-, अ, सादा वाला रिप्रोडक्शन, जो कि अपना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। और अपना जो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी है, ठीक है, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी में क्या होता है बच्चों, एक तो होता है अपना जाइगोट वाला एम्ब्रियो, है ना, जाइगोट एम्ब्रियो, एक होता है अपना नॉर्मल जाइगोट वाला एम्ब्रियो, उसी के साथ कौन एग्जिस्ट करता है, एग्जिस्टेंस, उसी के साथ एग्जिस्ट करता है हमारा एक असेक्सुअल एम्ब्रियो, ठीक है। आ, ठीक है, तो यहां पे simple in this type embryo में डेवलप फ्रॉम सोमैटिक न्यूसेलस और इंटीग्यूमेंट्स अलोंग विथ नॉर्मल एम्ब्रियो, या सिंपल क्या बोलेंगे हम लोग इसको, existence of asexual embryo, asexual embryo, ठीक है। अब लगभग बच्चों चैप्टर खत्म होने में है हमारा, ठीक है। तो ये अच्छे से स्क्रीनशॉट याद रख लो बच्चों इसके, क्योंकि ये बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में मैंने तुम लोग को एक कॉन्सेप्ट मैप के जरिए बताया है ये चीज। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में जाओ, आ, फिर उसमें हम क्या करेंगे और थोड़ी सी सुधारना करेंगे। वैसे प्रीवियस वीडियो में कुछ कमेंट्स थे जिसमें कुछ टॉपिक्स वापस एक्सप्लेन करो सर बोल रहे थे कुछ बच्चे, तो वो भी अपन लोग जल्दी से देख लेंगे, ठीक है। तो इसमें भी मुझको डाउट्स बता देना कि तुम लोग को कौन सी चीजें चाहिए। अब देखते हैं बच्चों, अब लास्ट हमारा पार्थेनोकार्पी और पॉलीएम्ब्रियोनी। तो सिंपल देख लेते हैं पार्थेनोकार्पी, ठीक है, फटाक से लेते हैं, खत्म करते हैं पार्थेनो, पार्थेनोकार्पी, ठीक है। जब भी फ्रूट का डेवलपमेंट हो रहा है, यहां पे क्या बन रहा है बच्चों, फ्रूट डेवलपमेंट। क्या हो रहा है यहां पे, फ्रूट डेवलपमेंट हो रहा है। The condition in which fruit is developed without fertilization, ठीक है। फ्रूट सिंपल मैं लिखूंगा fruit formation, fruit formation no fertilization, ठीक है, नो फर्टिलाइजेशन।
किसने बनाया था, किसने ढूंढ के निकाला था? नॉल ने। किसने? नॉल नाम का साइंटिस्ट 1902, याद रखना 1902। ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है बच्चों? एक हार्मोन होता है बच्चों जिसका नाम होता है ऑक्सिन। क्या होता है? ऑक्सिन नाम का हार्मोन। और ये ऑक्सिन में भी कौन सा याद रखना है आपको? इंडोल, इंडोले, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड। मैं ऐसे लिख दे रहा हूं इसको, आप आई ए ए भी पढ़ सकते हो। ये क्या करता है? फ्रूट फॉर्मेशन इंड्यूस करता है और इसकी वजह से हमको बिना फर्टिलाइजेशन के फ्रूट्स मिलते हैं। अब ये जो फ्रूट्स होते हैं ना बच्चा, ये जो फ्रूट्स होते हैं ये होते हैं सीडलेस, क्योंकि इसमें कोई भी टाइप का जायगोट तैयार ही नहीं हुआ था जो सीड और एम्ब्रियो जैसी चीजें बनाएगा। देखो वो क्या था, अपन एपोमिक्सिस में सीड डेवलपमेंट हो रहा था, एम्ब्रियो डेवलपमेंट हो रहा था, पार्थेनोकार्पी में फ्रूट डेवलपमेंट हो रहा है, दोनों में फर्क है, ठीक है। और पॉली एम्ब्रियोनी देखते हैं बच्चों, अगर ये समझ गया तो इसका स्क्रीनशॉट फटाक से ले लो। लास्ट टॉपिक है पॉली एम्ब्रियोनी। पॉली एम्ब्रियोनी, ठीक है, पॉली एम्ब्रियोनी। अब पॉली एम्ब्रियोनी याद रखना, सबसे पहले लिवेनहॉक ने ढूंढ के निकाला था। क्या? लिवेन, ठीक है, किसने ढूंढ के निकाला था बच्चों? ल्यूवेनहॉक, ठीक है, ल्यूवेनहॉक ने ढूंढ के निकाला था। याद रखना, स्पेलिंग थोड़ी गलत हो सकती है। किसमें ढूंढ के निकाला था? सिट्रस, ठीक है, किसमें ढूंढ के निकाला था? सिट्रस फ्रूट्स में ढूंढ के निकाला था। और यहां पे क्या होता है बच्चों, देखो, it is the occurrence of one और more, sorry more than one embryo. यहां क्या होता है? मोर देन, देखो यहां लिख देता हूं मैं, more than one embryo exist, exist. देखो मोस्टली ये जिम्नोस्पर्म वगैरह में ज्यादा अच्छे से होता है, लेकिन कुछ कुछ एंजियोस्पर्म, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूंगा एग्जाम्पल मैंगो है ना, फिर बाद में सिट्रस फ्रूट्स, ये ऐसे कुछ फ्रूट प्लांट्स में आप लोग को ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अच्छे से याद रखना है बच्चों कि बहुत सारे एम्ब्रियो जब एक साथ एग्जिस्ट करेंगे इसको ही पॉली एम्ब्रियोनी कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा बच्चों? पॉली एम्ब्रियोनी कहा जाएगा। बहुत अच्छे से याद रखो, इनको लिवेनहॉक ने ढूंढ के निकाला था इन द ईयर नाइन सेवनटीन नाइनटीन। कब? 1719, ये आप लोग ने याद रखना है। और इसी तरह हमारा इस चैप्टर को हम क्या करेंगे, अंत करते हैं इस चैप्टर का। अगर पसंद आया हो ये वन शॉट लेक्चर तो क्या करना है, जाके फटाफट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके, सॉरी कमेंट बॉक्स में जाके अपने अपने डाउट्स लिख देने के पहले तो, उसके बाद अगर बहुत अच्छा लगा लेक्चर, समझ गया अच्छे से, तो जाके लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। मिलते हैं नेक्स्ट वन शॉट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, गुड लक, जय हिंद।